हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सारी टीम मिलकर आपको प्रोवाइड कराते हैं 100% free of cost, 100% high quality educational videos for all the students of K12, that is kindergarten से class 12 तक के हमारे सारे प्यारे बच्चों के लिए हम पूरा कोर्स, पूरा सिलेबस हर सब्जेक्ट का कंप्लीट कराते हैं हमारे द्वारा दी हुई वीडियो से, हमारे द्वारा प्रोवाइड कराई गई वीडियोस के द्वारा, है ना। वो सारे के सारे वीडियोस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे यूट्यूब चैनल, हमारी वेबसाइट और हमारे एप्लीकेशन पर देखने को मिल जाएंगे। एज वेल एज सारे video subject wise, chapter wise, playlist के फॉर्मेट में अरेंज होते हैं, सो that आप chapter by chapter, topic by topic, exercise by exercise complete करते चले जाओ और अपना बढ़िया वाला सिलेबस एंड कोर्स कंप्लीट करो अच्छे से। हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी भाई बहुत अच्छी खबर है कि हमारा Magnet Brains Hindi medium YouTube channel Hindi medium वाले बच्चों के लिए बहुत बढ़िया शानदार काम कर रहा है। वहां पर भी सारे टीचर, सारी टीम मिलकर आप सभी बच्चों को जो क्लास 6 से क्लास 12 तक हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, जो UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या दिल्ली बोर्ड, इन पांच स्टेट बोर्ड से रिलेटेड हैं, तो इन पांच तरह के पांच स्टेट बोर्ड्स के बच्चों के लिए वहां हिंदी मीडियम चैनल जो कि Magnet Brains Hindi medium YouTube channel है, उस पर बढ़िया वाली, रेगुलर वाली, कंसिस्टेंसी वाली, क्वालिटी वाली पढ़ाई हो रही है दोस्त। तो अगर आप हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, मुझे सुन रहे हैं, तो आप Magnet Brains Hindi medium channel पर जाइए और बढ़िया वाली पढ़ाई कीजिए, क्योंकि वहां पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट में 100% हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराई जा रही है हमारी Magnet Brains Hindi medium team की तरफ से। ठीक है, इसी के साथ जो बच्चा नोट्स डाउनलोड करना चाहता है हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम की मैं स्पेशली बात कर रहा हूं अभी, तो इंग्लिश मीडियम का बच्चा जो नोट्स डाउनलोड करना चाहता है सिक्स क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक का कोई भी बच्चा हो, किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स डाउनलोड करना हो तो आप हमारी वेबसाइट चेकआउट कर सकते हो। वेबसाइट है बेटा www.magnetbrains.com, या फिर आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से। और दोनों ही जगह जहां भी आप चेकआउट करोगे, ग्रैब ई नोट्स एक ब्लिंकिंग एरिया दिखेगा टॉप पे, उस पर क्लिक कर देना, क्लास सेलेक्ट करना, सब्जेक्ट सेलेक्ट करना और पीडीएफ फॉर्मेट में, सॉफ्ट कॉपी के फॉर्मेट में डाउनलोड कर लेना अपने लिए बेस्ट पॉसिबल नोट्स। ठीक है, आज के सेशन में जीशान सर आपको क्या पढ़ाएंगे दोस्त, class 12 का बढ़िया वाला सेशन होगा। देखो, inverse trigonometric functions, आईटीएफ बोलूंगा मैं इसको बार बार, जब भी आईटीएफ बोलूं तो समझ जाना inverse trigonometric फंक्शन की बात हो रही है। आज हम बेसिकली सिर्फ और सिर्फ दो मेन चीजों पर बात करेंगे, that is ITF की डोमेन एंड रेंज क्या होती है, आईटीएफ की डोमेन एंड रेंज क्या होती है, है ना। तो इस बारे में डिटेल में बात होगी बच्चों। हो सकता है कि आपको कंटेंट कम लगे, पर मैं डिटेल में बात करूंगा क्योंकि बहुत सारा कंटेंट है।
इस टॉपिक पे ही हम बहुत बात कर सकते हैं और काफी बात करेंगे भी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं inverse trigonometric फंक्शन के डोमेन एंड रेंज के बारे में। तो भाई शुरू करते हैं इस सेशन को। इससे पहले कि अपन शुरू करें, प्लीज यार नोटबुक और पेन पेंसिल कॉपी जो भी निकाल के रखना है, बैठना है, प्रिपरेशन के साथ बैठो, तैयारी के साथ बैठो, सो that आप चीजों को लिख सको, सुन सको और अच्छे से पॉइंटर्स बना सको, पॉइंट्स बना सको, सो that आपके रिवीजन में आपको कोई भी तरह की प्रॉब्लम ना हो। जो मैं बोर्ड पे लिखा हुआ दिखा रहा हूं इतना सारा कुछ, ये तो आप कॉपी कर ही सकते हो, साथ ही साथ जो मैं बोलता हूं उस पोर्शन को पॉज किया करो, देखा करो और पॉइंटर बना लिया करो अपनी कॉपी में, क्लाउड्स के फॉर्मेट में लिख लिया करो। देखो आपके सामने पहली स्लाइड आ चुकी है और पहली स्लाइड आ गई है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है सर, आ गई तो आ जाने दो। जो कुछ लिखा है उसको हम बाद में पढ़ेंगे। मैं फिर बोल रहा हूं, मैं हर वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे बोलूंगा that these things are for your notes taking, आप नोट्स बना सकते हो, ठीक है। डिस्कशन इन्हीं के बारे में होगा, डिस्कशन इन्हीं के बारे में होगा, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स के बारे में डिस्कशन भी होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो भैया, सिंपल सी बात है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है, उन्हीं के इनवर्स फंक्शंस को हम inverse trigonometric functions बोलते हैं, ठीक है। जैसे मान के चलो मैंने कोई एक फंक्शन लिखा f, या अपन कह देते हैं एफ एक्स। अगर मुझे इसका इनवर्स लिखना है तो अपन लिख सकते हैं एफ इनवर्स एक्स। बेटा ऐसे अपन इसको डिनोट कर सकते हैं और कोई नई चीज नहीं है। मैं आपको इनवर्स या इनवर्टिबल फंक्शंस ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं चैप्टर वन में। चैप्टर वन हमने पढ़ा है ना, रिलेशंस एंड फंक्शंस, उसमें composition and composition of functions and invertible functions एक टॉपिक था ना, तो इन्वर्टिबल फंक्शंस मैं आपको पढ़ा चुका हूं, याद रखना, अच्छे से याद रखना कि सर अगर एक फंक्शन एफ एक्स है तो उसका इनवर्स एफ इनवर्स एक्स होगा, ऐसी इस तरह से अपन उसको दिखा सकते हैं, ठीक है सर। अब समझना बात को, अगर f x is equal to हमारा साइन एक्स है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है सर, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है हमारा साइन एक्स, ठीक है, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो सर जी इसका इनवर्स एफ इनवर्स एक्स होगा, बिल्कुल होगा। कैसे लिखेंगे सर इसको, तो लिखना सीख लो बेटा। साइन और एक्स के ऊपर हम माइनस वन लगा देते हैं, साइन इनवर्स एक्स, इसको ऐसे पुकारा जाता है, ध्यान से समझना, ठीक है। साइन इनवर्स एक्स ऐसे लिखा जाता है, और जब आप इसमें इनवर्स लगा देते हो तो यहां से इनवर्स हट जाएगा, ये हो जाएगा सर हमारा एक और फंक्शन जी एक्स, ठीक है, डन है। साइन एक्स का इनवर्स साइन इनवर्स एक्स, ये क्या है सर, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ठीक है। ऐसे ही सर हम कॉस एक्स लिख सकते हैं, ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। सर हम टेन एक्स लिख सकते हैं, ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। Sine x, cosine x, tangent x, tan x is tangent x. उसके बाद हम लिख सकते हैं कॉट एक्स, है ना, ये क्या है sir, cotangent x, cot x, ठीक है। उसके बाद सेक एक्स या सीकेंट एक्स बोल सकते हैं, और फिर कोसीकेंट एक्स या कोसेक एक्स बोल सकते हैं। सर ये सब क्या है, ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं जो हमने क्लास 11 में पढ़े थे।
अब इन सबके इनवर्स, मैंने आपको बताया था कि इनवर्स कैसे निकाला जाता है, मैं फिर बता दे रहा हूं, क्लियरली सुन लो। जो फंक्शंस बाइजेक्टिव होते हैं, जो फंक्शंस वन वन ऑन टू, दोनों तरह के फंक्शंस होते हैं, एक फंक्शन है वो वन वन भी है, वो ऑन टू भी है, तभी जाके आप उसको एक इन्वर्टेबल फंक्शन बोल सकते हो, मतलब आप उसका इनवर्स निकाल सकते हो। तभी आप कह सकते हो कि भैया ये फंक्शन जो है ना, ये फंक्शन वन वन भी है और ये फंक्शन ऑन टू भी है, तो इसका मतलब इस फंक्शन का कोई एक इनवर्स फंक्शन भी होगा। ठीक है, मैं और डिस्कशन डिटेल में करूंगा, टेंशन नहीं लो। ये जो नॉर्मल वाले साइन फंक्शंस है ना, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है ना, ये बाइजेक्टिव नहीं होते। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया है, बताया है, बहुत अच्छे से बताया है कि सर ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो है ना, ये बाइजेक्टिव नहीं होते हैं, they are not bijective. समझ रहे हो बात को? हाँ सर, ये बाइजेक्टिव नहीं होते। बाइजेक्टिव का मतलब है ये फंक्शंस जो है ना, ये वन वन ऑन टू दोनों नहीं होते हैं। ये सारे के सारे आपको ऑन टू तो मिलेंगे पर ये वन वन नहीं होते सर। तो इनमें क्या होता है ना, इनमें थोड़ी सी इंजीनियरिंग होती है, इनमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया जाता है। किसमें? इन फंक्शंस के डोमेन में थोड़ी सी इंजीनियरिंग की जाती है। डोमेन में मतलब इनके इनपुट्स में। ठीक है, फिलहाल अपन बात कर लेते हैं कि इनको अपन इनवर्स में कैसे लिखा जाएगा, कैसे लिखते हैं। ठीक है, तो हमने क्या करा सर, नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस यहां लिख दिए, ये नॉर्मल है। अगर इन्हीं का इनवर्स लिखना है तो कॉस का इनवर्स कॉस इनवर्स एक्स ऐसे बोला जाएगा, कॉस इनवर्स एक्स। ऊपर माइनस वन पावर नहीं है, ध्यान देना पावर नहीं है। कई बच्चे सोचते हैं कि sir sine inverse x is actually one upon sine x. नहीं भाई साहब, ये गलत है। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है, ध्यान देना। ये इक्वल नहीं होते, ये सिर्फ और सिर्फ इनवर्स का सिंबल है, ये पावर नहीं है। ठीक है, ध्यान देना बेटा, साइन इनवर्स एक्स ये एक अलग चीज है। ठीक है, कॉस इनवर्स एक्स, टेन का टेन इनवर्स एक्स, कॉट का कॉट इनवर्स एक्स, सेक का सेक इनवर्स एक्स और कोसेक का कोसीकेंट या कोसेक इनवर्स एक्स। ये है सर, बात समझ गए? यस सर, बात समझ गए, क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है सर। ठीक है, अभी मैं इसको इरेज कर रहा हूं। डन, बिल्कुल डन सर। लिखने का क्या तरीका है सर? लिखने का तरीका बताओ। लिखने का तरीका रिप्रेजेंटेशन तो बता दिया। होता क्या है, मान के चलो अब अपन सीधा inverse trigonometric फंक्शन की बात करते हैं। सर मुझे साइन एक्स लिख, साइन एक्स का उल्टा मतलब साइन इनवर्स एक्स लिखना है। तो बच्चा यहां अपन ने लिखा साइन inverse x. Sir सिर्फ ऐसे लिखेंगे क्या? नहीं यार, ये अच्छा नहीं लग रहा सर, इसके आगे एफ एक्स लिख दो कि ये एक फंक्शन है जो कि है साइन इनवर्स एक्स, ये एक फंक्शन है जो कि है साइन इनवर्स एक्स, ठीक है, क्लियर? हाँ सर क्लियर। अब ये फंक्शन एफ एक्स को हमने अच्छे से सीखा, एफ एक्स को हम y लिख सकते हैं, हाँ सर लिख सकते हैं। तो बेटा y is equal to sine inverse x ऐसे लिखा जाएगा फंक्शन को। आप देख सकते हो यहां भी लिखा हुआ है, देखो यहां भी लिखा हुआ है, अरे इरेज हो जा भाई, यहां, यहां नहीं लिखा हुआ है, यहां लिखा हुआ है, देखो y is equal to sine inverse x, वहां लिखा नहीं है, वैसे मैंने देखा था, मुझे जाने का शायद कंफ्यूजन हो रहा है, लिखा था थंबनेल पे, ठीक है, y is equal to sine inverse x। तो सर अब हम जब भी इनवर्स फंक्शंस लिखेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स फंक्शंस लिखेंगे, जैसे मैंने साइन इनवर्स एक्स लिखा, तो हम इसको खाली नहीं लिखेंगे, हम इसको छोड़ेंगे, खुला नहीं छोड़ेंगे, हम इसको खुल्लम खुल्ला नहीं छोड़ेंगे, हम इसको y is equal to sine inverse x लिखेंगे। कॉस इनवर्स एक्स या कोसाइन कहते हैं इसको, कॉस इनवर्स एक्स, सर खुला नहीं छोड़ेंगे, हम y is equal to लिखेंगे, हम y is equal to tan inverse x लिखेंगे, हम y is equal to cotan, cotan नहीं कोटेन या cot inverse x लिखेंगे, हम y is equal to sec inverse x लिखेंगे, हम y is equal to cosec inverse x ऐसा लिखा करेंगे। बात क्लियर है सर? क्लियर है। जरूरी नहीं है कि x को ब्रैकेट में लिखो, आप नॉर्मली भी लिख सकते हो, खुला भी लिख सकते हो, x को ब्रैकेट में लिखने की जरूरत नहीं है, लिख दो तो अच्छी बात है, नहीं लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है? Yes sir. अब चलते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, जो इस पॉइंट का आपको डिस्कशन करके दिखाऊंगा, इस पॉइंट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, सेकंड पॉइंट, ठीक है, डन सर। देखो नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन साइन से अपन जैसे स्टार्ट करते हैं, ठीक है, अपन लेते हैं sir f x is equal to sine x, ठीक है, f x is equal to sine x. अब सुनते जाना, ठीक है, पहली बात ध्यान रख लो, ये एक नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, नॉर्मल, ठीक है सर, ये ये इन्वर्टिबल फंक्शन नहीं है, this is not an invertible function, not an invertible function, invertible function मतलब इस फंक्शन का साइन एक्स का साइन इनवर्स एक्स नहीं होता है, मतलब साइन इनवर्स एक्स होता ही नहीं है, कॉस इनवर्स एक्स होता ही नहीं है, sec inverse x, tan inverse x होता ही नहीं है। क्यों नहीं होता सर? फिर अपन पढ़ाई क्या कर रहे हैं, ये तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इनवर्स है। देखो ये सब तो पढ़ाई तो वही कर रहे हैं ना सर अपन, हाँ पढ़ाई करेंगे लेकिन कुछ चेंजेस, कुछ खुराफात, कुछ मॉडिफिकेशन के बाद। किसमें मॉडिफिकेशन करना है, काहे में चेंजेस लाना है, ये देखते हैं। Sir not an invertible function मतलब इसका इसका साइन एक्स का इनवर्स फंक्शन होता ही नहीं है। साइन एक्स का इनवर्स फंक्शन होता है साइन इनवर्स एक्स, सर होता ही नहीं है ये। तो सर ये क्या लिखा हुआ है, कद्दू? नहीं कद्दू नहीं है ये, बताता हूं। ये समझना पॉइंट, ये पॉइंट किस चीज के लिए, नॉट एन इन्वर्टिबल फंक्शन, ये फंक्शन इन्वर्टिबल नहीं है, काहे में, for natural, for natural domain. Natural domain के लिए इसका इनवर्स नहीं आएगा। ये क्या लिख दिया सर आपने, बताता हूं, बताता हूं। देखो f x is equal to sine x, मेरी बात सुनते जाना, ठीक है सर। अब तुम्हें एक चीज बताता हूं, x की वैल्यू जो भी तुम पुट करोगे उसको क्या बोला जाएगा, डोमेन, ठीक है। तो यह है इनपुट, x क्या है, x is input, ठीक है। और x अब यहां इनपुट करेंगे तो यहां भी कुछ ना कुछ x रखा जाएगा, है ना। और यहां से जो वैल्यू मिलेगी, जो वैल्यू मिलेगी इसकी, उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाएगा आउटपुट, ठीक है सर, बिल्कुल सही बात है। एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं। अब ये x होगा क्या, ऑब्वियस सी बात है, sin x है, इनके इसके जो इनपुट्स होंगे ना वो एंगल्स होते हैं। इसके जो इनपुट्स होते हैं ना सर, ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बात हो रही है बेटा, normal TF, normal trigonometric function. मैं इनवर्स की अभी बात ही नहीं कर रहा हूं, ध्यान से सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा हो सकता है ये सेशन लेंदी चला जाए, लेकिन तुम्हारे काम का बहुत सेशन रहेगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो x क्या है सर, x इनपुट है, तो यहां इनपुट हम sin 30 degree, sin 60 degree, sin 90 degree, मतलब इनपुट तो हम एंगल्स ही करेंगे ना। हाँ, तो x इनपुट जो है वो क्या होगा सर, एंगल, ये एंगल्स ही रखेंगे, ठीक है। और जो आउटपुट मिलेगा वो एंगल नहीं मिलेगा, क्या मिलेगा सर, आउटपुट जो मिलेगा उसको हम वैल्यू बोलते हैं, है ना, उसको हम वैल्यू बोलते हैं। हो सकता मतलब वैल्यू नंबर्स में आएगा, आंसर नंबर्स में आएगा, one upon two, one, one, zero, कुछ भी आंसर आ सकता है, नंबर्स में आएगा, वो एंगल नहीं होगा। मतलब नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में जो इनपुट होता है, जो डोमेन होता है ना, वो एंगल्स होते हैं, और आंसर जो आता है उसको हम एक वैल्यू बोला जाता है, उसको हम वैल्यू बोलते हैं। तो सर जी यहां पर एक जल्दी से एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बना लो, क्या कि normal trigonometric function, normal original की बात कर रहा हूं मैं, नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो होते हैं, इसमें ध्यान से सुनना सर, इसमें जो इनपुट होता है वो एंगल होता है, एंगल इनपुट एंगल होता है, और एंगल से जाकर हमें क्या मिलती है, वैल्यू। समझे क्या, एंगल इनपुट और वैल्यू आउटपुट। तो ये हो जाएगा सर डोमेन और ये हो जाएगा सर कोडोमेन या फिर रेंज। समझ गए? यस सर। तो हम समझ गए सर कि जो इनपुट होता है, ये पूरी की पूरी बात कर रहा हूं, इसकी मैं बात कर रहा हूं बेटा, ध्यान से सुनो। ये जो होता है ना इनपुट, एक्स की वैल्यू, ये पूरा का पूरा सर एंगल्स के बेसिस पर रखा जाएगा। एक्स की वैल्यूज आप जो डालोगे वो एंगल्स होंगी, है ना। और इसको क्या बोला जाएगा, डोमेन। क्या बोला जाएगा, डोमेन। देखो टॉपिक अपना वही है, domain and range of ITF, लेकिन डोमेन एंड रेंज पहले तुम्हें नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के पढ़ाए जाएंगे, फिर inverse trigonometric फंक्शन पे आया जाएगा, ठीक है, डन। तो सर ये क्या रख सकते हैं हम, एक्स की वैल्यू क्या रख सकते हैं बेटा, यहां एक्स की वैल्यू एंगल रखी जाएगी, ठीक है। आप दुनिया भर में कोई भी टाइप का एंगल रख दो, माइनस का रख दो, प्लस का रख दो, जीरो रख दो। सर हम यहां जीरो डिग्री रख सकते हैं? हाँ जीरो डिग्री रख सकते हैं। सर हम यहां माइनस का 280 रख सकते हैं? बिल्कुल रख सकते हो। सर 55 डिग्री रख सकते हैं? बिल्कुल रख सकते हैं। बेटा बात ऐसी हो रही कि अगर मैंने x की जगह, यहां x की जगह, डोमेन x की जगह कोई भी रियल नंबर रख दिया तो वो कैसा दिखेगा, दिखेगा कैसा, पहले इसको बात कर ले, इसकी बात कर लेते हैं, ठीक है सन, डन सर। साइन एक्स, अगर मैंने एफ एक्स जो है इसमें x की जगह मैंने मान के चलो 30 डिग्री रखा, 30 डिग्री। देखो अभी डिग्रीज की बात नहीं करते हैं, आप क्लास 12th में हो बच्चा तो अपन रेडियंस में बात करेंगे, पाई बाय थ्री, पाई बाय सिक्स ऐसे बात करेंगे, ठीक है। तो सर अगर हमने x की जगह एंगल पाई बाय थ्री रखा, एफ पाई बाय थ्री, तो सर यहां भी पाई बाय थ्री रखेंगे, साइन पाई बाय थ्री, और ये पूरा का पूरा सॉल्व होके क्या आएगा, साइन पाई बाय थ्री होता है sine sixty, sine sixty root three by two. तो ये जो रूट थ्री बाय टू आया सर, ये क्या आया, ये क्या आया, व्हाट इज दिस? ये वैल्यू है, ये आउटपुट है। मैंने क्या बोला, एंगल तुमने डाला, एंगल तुमने इंसर्ट किया, इनपुट दिया और आंसर में तुम्हें एक वैल्यू मिली, ठीक है सर, डन। अच्छा सर पाई बाय थ्री की जगह मैं माइनस का पाई बाय थ्री लिख सकता हूं, माइनस का सिक्सटी डिग्री बिल्कुल लिख सकते हो, यहां रख के देख लो। चलो इसको हटाते हैं अपन, ठीक है, अपन माइनस का पाई बाय थ्री रख के देखते हैं, एफ माइनस का पाई बाय थ्री, ठीक है सर, तो ये क्या आएगा, साइन इसकी जगह माइनस का पाई बाय थ्री। अब क्लास इलेवेंथ में सीखा है ना, sine minus x minus sine x, है ना, तो क्या आएगा सर, माइनस साइन एक्स, और पाई बाय थ्री क्या होता है, वही रूट थ्री बाय टू, तो ये क्या आएगा, माइनस का रूट थ्री बाय टू। ये क्या आई सर, ये वैल्यू आई। ये क्या आई सर, ये वैल्यू आई। क्या रखा, क्या रखा तुमने, एंगल डाला, तुमने एंगल इस बार नेगेटिव डाला, पहले पॉजिटिव डाला। तुम हर तरह का एंगल डाल सकते हो, मतलब डोमेन जो होगा, एक्स की जो इनपुट होगी, जो वैल्यू होगी, जो एंगल तुम डाल सकते हो नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में, वो तुम कोई भी रियल नंबर डाल सकते हो। बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, इतनी बात क्लियर है, दमदार तरीके से क्लियर है, ठीक है, ठीक है। क्लास 12th में, क्लास इलेवेंथ में तुमने एक बात और पढ़ी, क्या सर, नॉर्मल जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं उनकी डोमेन सारे रियल नंबर्स होते हैं, सारे इनपुट आप कुछ भी डाल सकते हो, लेकिन आउटपुट जो मिलता है साइन की औकात होती है वन से माइनस वन तक के आउटपुट देने की, बस। सर ये कैसी बात कर रहे हो आप, ये ये जो मैंने बोली ना लाइन, ये तुम्हें याद रहेगी, अब तुम कभी भूलोगे नहीं। साइन का जो आउटपुट होता है, ध्यान रखना बेटा, साइन फंक्शन का जो आउटपुट होता है, इसका जो आउटपुट होता है, आउटपुट का मतलब है जो वैल्यू, फाइनल वैल्यू, आंसर जो आता है, कोई भी वैल्यू, कोई भी एंगल रखो इसके साथ, वो आंसर बेटा ध्यान रखना, वो आंसर माइनस वन से पीछे मतलब छोटा नहीं आएगा और वन से बड़ा नहीं आएगा, माइनस वन भी आ सकता है, वन भी आ सकता है, इन दोनों के बीच भी आ सकता है।
समझ गए? मतलब आंसर जो होगा साइन एक्स, साइन एक्स मतलब साइन के बाद एक्स लिख दो, मैं एक्स लिख दूं सपोज, यहां पर एक्स लिख दूं, चलो ठीक है, साइन एक्स अगर मैं लिख दूं और इस एक्स की जगह तुम कुछ भी इनपुट दे दो, इनपुट कुछ भी दिया जा सकता है, है ना, कोई भी रियल नंबर तुम पुट कर दो, लेकिन जो आंसर आएगा, जो आउटपुट आएगा y की वैल्यू वो ये रहेगी इधर। ये रेंज है बेटा, ये रेंज है, समझ गए क्या? ये रेंज है, आउटपुट की जो वैल्यू होगी, मेरी बात सुन लो, ये जो आउटपुट की वैल्यू होगी इसको फिलहाल हम रेंज बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? रेंज। और बेटा रेंज क्या होगी साइन के लिए? सर रेंज होती है माइनस वन से वन, माइनस वन भी आ सकती है साइन की वैल्यू, साइन थीटा की वैल्यू या साइन एक्स की वैल्यू, और वन भी आ सकती है, और माइनस वन और वन के बीच में भी आ सकती है। माइनस वन से छोटी नहीं होगी कि minus two, minus three, minus four, ये छोटी वैल्यूज है माइनस वन से, कभी नहीं हो सकती, और वन से बड़ी नहीं हो सकती, वन के बाद one point two, one point three, two, five, six कभी नहीं हो सकती। साइन की औकात इतनी ही होती है, कॉस की भी लिमिट्स इतनी ही होती हैं। समझ गए बात? यस सर। तो अगर तुम्हें इतना चीज समझ में आ गई साइन के बारे में तो मैं आगे की बात करूं, ठीक है? <clears throat> ठीक है सर, डन सर। अब नेचुरल डोमेन ये होती है सर साइन की, sine x not an invertible function, ये इन्वर्टेबल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सर साइन वन वन नहीं होता है, साइन वन वन फंक्शन नहीं होता है, it is not a one one function नहीं है सर। ये ये ऑन टू तो है, ये ऑन टू फंक्शन तो है सर, ऑन टू फंक्शन तो सर ये है, टिक मार दो, लेकिन ये वन वन नहीं है, ये वन वन नहीं है। कैसे नहीं है वन वन? ये मैंने प्रीवियस वीडियो में समझाया है, तुम जाके देखना तब तुम्हें समझ में आएगी कि वन वन नहीं होता है। सर अगर साइन एक्स बाइजेक्टिव नहीं है, बाइजेक्टिव का मतलब है ये वन वन ऑन टू नहीं है, तो ये वन वन ऑन टू दोनों नहीं है, मतलब दोनों में से कोई एक भी अगर नहीं है तो ये बाइजेक्टिव नहीं कहलाएगा, और अगर ये बाइजेक्टिव नहीं है तो ये इनवर्स भी नहीं दे सकता, इसका कोई इनवर्स भी नहीं होगा। साइन एक्स का साइन इनवर्स एक्स होता ही नहीं है अकॉर्डिंग टू दिस। तो क्या करें सर? करना यह है कि साइन एक्स की जो नेचुरल डोमेन है, नेचुरल डोमेन ये है, साइन एक्स की जो नेचुरल डोमेन है वो रियल नंबर्स है। सर अगर हमने इसमें थोड़ी सी खुराफात कर दी, थोड़े से चेंजेस ला दिए, तो ये साइन एक्स जो है ना, f x is equal to sine x या y is equal to sine x, ये वन वन भी हो जाएगा, ऑन टू भी हो जाएगा। इसका मतलब ये इन्वर्टेबल हो जाएगा, इसका इनवर्स यानी साइन इनवर्स एक्स एग्जिस्ट करने लगेगा। पर फिर भी ध्यान रखना कि हम साइन एक्स के डोमेन में जो खुराफात करने वाले हैं, जो चेंजेस लाने वाले हैं, उसके बाद वो sine x original sine x नहीं कहलाएगा, उसको हम पुकारेंगे sine x, original sine x का छोटा भाई। ठीक है, डन सर, समझ में आ रही है बात? यस सर। तो यहां बात कर लेते हैं थोड़ा सा अपन ब्लैंक पेज पे, ठीक है सर।
ठीक है, ब्लैंक पेज पे अपन आ गए हैं। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो तुम कहोगे सर आपने कुछ दिखाया ही नहीं है, है ना, सिर्फ आप सर समझाते जा रहे हो। डन, चलो आगे बात कर लेते हैं। ठीक है सर, डन। तो सर अभी अपन एक चीज लिखेंगे और वो ये है, देखो y is equal to f x is equal to, y भी लिख सकते हैं fx भी लिख सकते हैं, is equal to sin x। इसकी जगह y लिख दो तो ज्यादा अच्छा लगेगा, सुंदर लगेगा। Y is actually output, y is equal to sin x, है ना, x अपना इनपुट है। ठीक है, इसको क्या लिख सकते हैं, जो फंक्शन y है, जो फंक्शन है, जो ये फंक्शन है fx, ये जो फंक्शन है fx, ठीक है, ये फंक्शन कहां से कहां तक जा रहा है, ध्यान से सुनो, कहां से, मतलब इनपुट्स, सर इसके इनपुट्स हो सकते हैं डोमेन ऑल रियल नंबर्स, ठीक है, नॉर्मली बात कर रहे हैं, सारे रियल नंबर्स से कहां तक जा रहा है सर, आउटपुट, आउटपुट सिर्फ अपन को माइनस वन से वन ही दे सकता है, इससे ज्यादा वैल्यू नहीं देगा वन से और माइनस वन से कम नहीं देगा। यह है normal sine, original sine function, आप कह सकते हो ये ओरिजिनल साइन फंक्शन है, ओरिजिनल साइन फंक्शन, ठीक है, this is original sine function, ठीक है सर, ठीक है, डन। ये ओरिजिनल साइन फंक्शन जिसकी original domain all real numbers, यानी सारे इनपुट आप रख सकते हो, आ, आप एंगल रख सकते हो, क्योंकि आपको पता होगा कि यहां पर ये जो इनपुट दिया जाता है साइन का वो एक एंगल होता है, ये एक एंगल होता है, है ना, और ये जो आउटपुट आता है इसको हम वैल्यू बोलते हैं, दिस इज द वैल्यू. क्या है सर, ये वैल्यू है, ये एंगल और ये वैल्यू, ठीक है, ध्यान देना भी, बड़ा मजा आएगा तुमको। तो सर इसका मतलब अगर मुझे इसको, अगर मुझे इस फंक्शन को, if we want to, if we want to make, if we want to make this function, if we want to make this function y is equal to sin x invertible, invertible छोड़ो, if we want to make this function y is equal to sin x bijective, bijective का मतलब है वन वन ऑन टू दोनों, तभी ये इन्वर्टेबल हो जाएगा। इन्वर्टेबल तभी होता है जब बाइजेक्टिव हो, वन वन ऑन टू दोनों। If we want to make this function y is equal to sin x bijective, bijective, ठीक है, then, then we need to restrict, restrict, we need to restrict domain. हमें डोमेन पे रिस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ेंगे, हमें डोमेन पे रिस्ट्रिक्शन लगाने पड़ेंगे। रिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है बाउंड्री लगाओ। अब तुम्हें बताता हूं एक बढ़िया सी चीज, ध्यान से सुनो। तुम लोगों ने क्लास इलेवेंथ में साइन एक्स जो फंक्शन है साइन एक्स, उसका क्या, उसका ग्राफ पढ़ा होगा, है ना। अपन भी इसका एक ग्राफ बना लेते हैं, ठीक है, डन सर। थोड़ा गंदा बनेगा तो देख लेना यार, माफी चाहता हूं आपसे उसके लिए।
ठीक है, ध्यान से सुनना। जीरो, जीरो के बाद यहां पाई बाई टू, पाई, ठीक है, three pi by two, two pi, ठीक है, इसके बाद ये इनफाइनाइट तक चलता जाएगा। ये एक्स है, एक्स का मतलब समझ रहे, एक्स एक्सिस पे क्या आएगा? इनपुट, और इनपुट क्या है सर? इनपुट है एंगल्स, इसलिए एंगल लिखे मैंने यहां, ठीक है सर। यहां क्या आएगा सर? यहां क्या आएगा सर? यहां आएगा माइनस का पाई बाई टू, ठीक है सर। यहां क्या आएगा सर? यहां आएगा माइनस का पाई, ठीक है सर। यहां क्या आएगा सर? माइनस का थ्री पाई बाई टू, ठीक है सर। इतना तो यार आता होगा ना, क्लास इलेवेंथ में सीखा होगा। यहां क्या आएगा सर? माइनस का टू पाई, और ये चलता जाएगा minus five by five pi by two, ऐसे चलता जाएगा माइनस इंफिनिटी तक। ये अपना वाई, वाई एक्सिस, और यहां पर वाई डैश है ना। अब यहां पर ध्यान से सुनना, यहां पर ये जो है ना, इसको मैंने लिखा ये वन है, ठीक है, इसको मैंने लिख दिया ये वन है, यहां पर दिस इज वन, ऊपर लिखता हूं थोड़ा सा, और ये माइनस वन। अब यहां इसके अलावा मैं नहीं बनाऊंगा, क्यों नहीं बनाऊंगा बताता हूं। Y क्या है sir? What is y? Y का मतलब है आउटपुट, y का मतलब है आउटपुट। मैं फिर बोल रहा हूं बेटा, ये क्या है? ये इनपुट है, ये x है, ठीक है। I am again telling you people बच्चा, ये है x, this is x, this is input, और ये क्या है sir? This is y, this is output. ये y है, दिस इज आउटपुट, ठीक है, ये आउटपुट है। तो y की वैल्यू तो माइनस वन से नीचे जाएगी नहीं, y की वैल्यू वन से ऊपर तो जाएगी नहीं, तो अपन को टू थ्री फोर की जरूरत ही नहीं है। डन सर, है ना, सीखा है अपन ने। इसका ग्राफ बनता कैसे है? आपने सीख रखा है, ग्राफ में कुछ खास नहीं है सर, ग्राफ इसका बिल्कुल बेसिक सा ग्राफ है। कैसे बनेगा सर? कैसे बनेगा सर? सिंपल है ग्राफ, बहुत ध्यान से सुनना बेटा। ग्राफ जाता है आपका बिल्कुल बेसिक तरीके से। प्लीज रिमेंबर, यहां से मैं बना देता हूं, कोशिश करता हूं बनाने की, ऐसा ग्राफ जाता है ये, ठीक है, it goes something like this. और बड़ा गंदा सा ग्राफ बना यार, रुक जाओ थोड़ा सा कोशिश करता हूं अच्छा बनाने की। ये तो फिर भी सही बना, माइनस वन से नीचे आ गया ये, माइनस वन से नीचे नहीं आएगा। अरे बन जा भाई, इतना कड़ क्यों रहा है, नहीं बन रहा यार ये तो। ठीक है, जो है अभी देख लो, इतना काफी है। अब देखो ग्राफ की जो ऊपर है ये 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 कहां से कहां तक, ये वन के ऊपर नहीं जा रही, वन के ऊपर नहीं जा रही ग्राफ, है ना, ये माइनस वन से नीचे नहीं जा रही। देखो ये माइनस वन से नीचे नहीं जा रहा है ग्राफ, है ना। इधर भी देखो ये माइनस वन से नीचे नहीं जा रहा है, ये वन से ऊपर नहीं जा रहा है ग्राफ, है ना। तो ग्राफ क्या दिखा रहा है कि भैया जो वैल्यू है, जो आउटपुट है आपकी वन से ऊपर नहीं जाएगी, वन से ज्यादा नहीं होगी और माइनस वन से नीचे नहीं होगी। ठीक है सर, डन। तो ये ग्राफ बन गया नॉर्मल सा। किसका ग्राफ बना लिया सर अपन ने? साइन एक्स का। बड़ा ही भद्दा सा ग्राफ बना, थोड़ा देख लेना, ठीक है, थोड़ी और कोशिश करता हूं यार, थोड़ा सा हो सकता है ये बन जाए अच्छे तरीके से। इस पे लाइन बनाता हूं और इस पे लाइन बनाता हूं, ठीक है, ये लाइन और ये लाइन, ये तो सही बना इस तरफ वाला, ठीक है, डन सर। तो भैया यहां पर अपन लाते हैं और इसको मोड़ देते हैं यहां से बढ़िया तरीके से, और ये ऊपर आता है और ये बस परफेक्ट, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, <clears throat> इसको हटा लो। अब एक टेस्ट होता है जिसको हम बोलते हैं, बेटा ध्यान से सुनना, एक टेस्ट होता है जिसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट। क्या बोलते हैं बेटा? हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट, ठीक है। हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट की बात करते हैं सर अपन, हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट ये किस चीज के लिए होता है, ध्यान से सुनो बताता हूं बेटा। ये टेस्ट होता है एक फंक्शन को चेक करने के लिए कि फंक्शन वन वन है कि नहीं, ठीक है। To check if a function, to check if a function is one one और not, to check if a function is one one और नॉट, ठीक है। ये काहे का है भैया ग्राफ? सर जी ये ग्राफ है y is equal to sine x का, मतलब एक ऐसा फंक्शन जिसको हम sin x function बोलते हैं, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखना, अगर तुमको ये वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट देना है तो तुम्हें सिंपल सी बात है, x axis के पैरेलल में लाइन बना दो और कोशिश करो कि लाइन हमारे ग्राफ को कट करती हुई निकले, ठीक है सर। तो x axis के पैरेलल में हमने एक लाइन बना दी सर, ये लाइन बना दी जो x axis के पैरेलल हो, ठीक है, डन सर। अगर आप देखोगे तो ये लाइन इस ग्राफ को कितने पॉइंट पे कट कर रही है सर? देखो इस ग्राफ को कितने सारे पॉइंट्स पर कट किया जा रहा है सर, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, बहुत सारे पॉइंट्स पे कट कर रही है। अगर किसी ग्राफ को हॉरिजॉन्टल लाइन जो एक्स एक्सिस के पैरेलल आप बना रहे हो वो किसी ग्राफ को एक पॉइंट से ज्यादा पे कट कर रही है तो फिर वो ग्राफ जिस भी फंक्शन का है वो फंक्शन वन वन नहीं है। वो ग्राफ जिस भी फंक्शन का है वो फंक्शन वन वन नहीं है। बात समझ में आ गई? यस सर। ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन मैंने बनाई इस एक्स एक्सिस के पैरेलल में, और मैंने देखा यार ग्राफ जो बना है इस फंक्शन का, उस ग्राफ को ये हॉरिजॉन्टल लाइन एक, दो, तीन, चार बहुत सारे पॉइंट्स पे कट कर रही, इसका मतलब ये वाला फंक्शन अपना वन वन फंक्शन नहीं है। अब क्या करें इसको वन वन बनाने के लिए? कुछ तो करना पड़ेगा। हमें इसके ग्राफ में कुछ खुराफात करनी पड़ेगी, हमें इसके ग्राफ में कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे सर, हमें इसके ग्राफ में चेंजेस लाने पड़ेंगे। क्या? देखो सुनते जाना जी सर। अगर मैं आपसे कहूं ये x है क्या, what is x, तो आप कहोगे सर ये x axis input show करता है। इनपुट, x का मतलब है इनपुट, और इनपुट का मतलब क्या है? डोमेन।
इनपुट का मतलब क्या है? डोमेन। अब ये डोमेन कितनी है, मतलब ये इनपुट कितना है, मतलब x की वैल्यू कितनी है सर? X की वैल्यू तो बहुत सारी है, minus two pi plus two pi पीछे तक जा रही, मतलब x की वैल्यू तो हम इसमें बहुत सारी पुट कर सकते हैं, जितनी चाहें इसके अंदर x की वैल्यूज पुट कर सकते हैं। ऑल रियल नंबर्स, इस x का मतलब है ऑल रियल नंबर्स, मतलब x axis जो है पूरी एक्सिस ले सकते हैं। यही चेंज करना है हमें, हमें अपने इस डोमेन में साइन x के इस डोमेन में चेंजेस लाने हैं। क्या चेंजेस लाने हैं अब सुन लो ध्यान से। अगर हम इस साइन एक्स को इन्वर्टेबल फंक्शन बनाना चाहते हैं, वन वन ऑन टू बनाना चाहते हैं, तो हमें साइन एक्स की जो नेचुरल डोमेन है, नेचुरल डोमेन का मतलब है पूरी एक्स एक्सिस नेचुरल डोमेन है, पूरे रियल नंबर्स नेचुरल डोमेन है, उसमें चेंजेस लाने पड़ेंगे, उसको रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा। और वो रिस्ट्रिक्शन क्या है, वो रिस्ट्रिक्शन गौर से सुन लो, हमें यहां से लेकर यहां से लेकर, ये वैसे बना तो गलत है मुझसे, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक, अगर हम यहां से लेकर ये जो पूरा जा रहा है हटा दें और यहां से लेकर ये जो पूरा जा रहा है हटा दें, नहीं समझे, नहीं समझे, बताता हूं। देखो ये अभी मैं इसको इरेज कर रहा हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना मेरी बात। जी सर, हमारा हमारा जो ग्राफ जा रहा था वो बढ़िया ऐसा जिगजैग जिगजैग ग्राफ जा रहा था, ठीक है। मैं कह रहा हूं कि हमारी जो डोमेन है, जो इनपुट है, वो हम सिर्फ और सिर्फ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच ही रख सकते हैं। चाहो तो माइनस पाई बाई टू भी रख लो, पाई बाई टू भी रख लो, बस इसके पीछे अलाउड नहीं है इनपुट रखना। इनपुट का मतलब है एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू मतलब एंगल आप pi by two minus pi by two से छोटा नहीं रख सकते, प्लस पाई बाई टू से ज्यादा नहीं रख सकते। किसमें? साइन एक्स में। साइन एक्स ओरिजिनल की बात की जाए तो उसमें तो आप सारे रियल नंबर्स इनपुट रख दो, लेकिन उस कंडीशन में ओरिजिनल में नेचुरल डोमेन में वो इन्वर्टेबल नहीं होगा, यानी उसका इनवर्स नहीं आ पाएगा। क्यों? क्योंकि वो बाइजेक्टिव नहीं होगा, वो वन वन नहीं होगा। वन वन नहीं है तो बाइजेक्टिव नहीं है, और बाइजेक्टिव नहीं है तो इन्वर्टेबल नहीं है, इन्वर्टेबल नहीं है तो उसका इनवर्स भी नहीं आएगा। तो साइन एक्स से साइन इनवर्स एक्स कैसे पढ़ सकते हैं सर हम? इसमें हमें चेंज क्या करना पड़ेगा? चेंज करना पड़ेगा हमें उसकी नेचुरल जो डोमेन है ना, कहां लिखा है क्या कहीं मैंने लिखा तो था यार, हाँ, we will need to restrict its natural domain. उसकी नेचुरल डोमेन जो है उसमें चेंजेस लाने पड़ेंगे, उसको रिस्ट्रिक्शन, उसको बॉर्डर देना पड़ेगा कि सर अब आप x की वैल्यू जो है ना, अब आप x की वैल्यू ग्रीन कलर से लिख रहा हूं, अब मैं अब मैं चेंज कर रहा हूं यहां, ठीक है। अब मैंने ग्रीन कलर से चेंज करके यहां दिखा दिया कि भैया देखो, अभी अगर आप सारे रियल नंबर्स पुट कर रहे हो इनपुट बना के, तो भैया खुराफात ये हो रही है कि sine x one one onto दोनों फंक्शन यानी बाइजेक्टिव नहीं बन पा रहा, मतलब वो इनवर्स नहीं दे पाएगा। तो सर जी हमें आर का साथ छोड़ना पड़ेगा, हमको इनपुट यानी डोमेन जो set of all real numbers है उसको छोड़ना पड़ेगा, हमें अपनी इनपुट को रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा sir minus pi by two से पाई बाई टू। अगर इतना हमने देख लिया तो हमें पता चल जाएगा हमारा ग्राफ कितना जाएगा। ध्यान से सुनना, हमारा ग्राफ फिर जाएगा, गौर से सुनना बेटा, ध्यान से सुनो, हमारा ग्राफ कैसा बनेगा फिर। सर हमारा ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। Our graph will look something like this. क्या प्रीटी ग्राफ है यार, ऐसा बनेगा अपना ग्राफ, बस बात खत्म। जी हां, हमारा ग्राफ बढ़िया सा बस ऐसा ही बनेगा। तो ये हमारा ग्राफ यहां से लेकर यहां तक आएगा, ना इसके पीछे जाने की इजाजत है ना इसके आगे जाने की इजाजत है। क्यों इजाजत नहीं है? क्योंकि हमने ऑल रियल नंबर इनपुट देने से मना कर दिया। हमने कहा भैया तुमको इनपुट बस इसी में से लेना पड़ेगा। ये अब यहां चेक करो जरा हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट, अब यहां चेक करो जी सर, अब चेक करते हैं। अब अगर हमने हॉरिजॉन्टल लाइन बनाई एक्स एक्सिस के पैरेलल, तो हम देखेंगे कि ये पूरी की पूरी एक्स एक्सिस के पैरेलल गई। ये लाइन ग्राफ को कितने पॉइंट पर कट कर रही है? सिर्फ एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है। अब ये फंक्शन बन गया अपना वन वन फंक्शन। समझ में आ गई बात? अब ये वन वन फंक्शन बन गया। जल्दी से देख लो भैया, जल्दी से देख लो। डन है? बिल्कुल डन है सर, ठीक है, सुंदर, बहुत सुंदर, अति सुंदर। तो सर जी एक बात अब मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं कि बहुत गौर से सुनना कि सर नॉर्मल साइन फंक्शन हमारा था y is equal to sine x, ये नॉर्मल साइन फंक्शन है, नॉर्मल मतलब ओरिजिनल। इसमें ध्यान रखना जो फंक्शन है ना उसकी डोमेन, नॉर्मल नॉर्मल में डोमेन क्या है sir? Set of all real numbers. पर आउटपुट क्या देगा बेटा? आउटपुट हमें माइनस वन से वन ही देगा। लेकिन हमने देखा कि यार ये फंक्शन इनवर्स नहीं दे सकता। क्यों नहीं दे सकता? क्योंकि हमने जब ऑल रियल नंबर वाला ग्राफ देखा तो ऑल रियल नंबर वाला ग्राफ कहां जा रहा था सर? ऑल रियल नंबर वाला ग्राफ बिल्कुल जिगजैग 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 जा रहा था, और हमने फिर हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट करके देखा तो वो वन वन फंक्शन का ग्राफ नहीं था, है ना। y is equal to sine x का जो ओरिजिनल ग्राफ बना था इस इस डोमेन, इस इनपुट के साथ, all the real numbers, x की कोई भी वैल्यू डाल दो, इस इनपुट के साथ जब हमने इसका ग्राफ देखा तो वो वन वन नहीं था। तो वन वन देखो ऑन टू तो है, वन वन नहीं था भाई, वन वन नहीं है। इसके लिए हमने क्या करना पड़ा, वन वन जो नहीं था उसको वन वन बनाने के लिए हमने क्या करा, इसके इनपुट्स को रिस्ट्रिक्ट कर दिया, इसके डोमेन को रिस्ट्रिक्ट कर दिया। क्या कर दिया कि सुन बेटा, ऑल रियल नंबर्स नहीं, अब तेरे अंदर जो एक्स की वैल्यू जाएगी, जो इनपुट जाएगा वो बस इतने से इतना ही जाएगा, बात खत्म। और जैसे ही अपन ने ये करा इसका ग्राफ चेंज हो गया। आगे का जो जिगजैग जा रहा था वो गायब हो गया, पीछे का जो जिगजैग जा रहा था वो गायब हो गया, क्योंकि जब उसमें इनपुट ही नहीं जा पाएगी, माइनस पाई आप डाल नहीं सकते, पाई आप डाल नहीं सकते, minus three by three pi by two डाल नहीं सकते, plus three pi by two डाल ही नहीं सकते, तो आउटपुट नहीं आएगा, आउटपुट नहीं आएगा तो ग्राफ पीछे नहीं जाएगा, ग्राफ आगे नहीं जाएगा, ग्राफ इतने ही सीमित हो गया। बात क्लियर है? Yes sir. तो हमने देखा कि यहां पर, अरे भाई जल्दी से चेंज हो जा, हमने देखा कि यहां पर गेम अच्छा बन नहीं रहा था। फिर हमने क्या करा, हमने ये ओरिजिनल है बेटा, दिस इज ओरिजिनल, ठीक है, this is original sine function, बिल्कुल ओरिजिनल मतलब नेचुरल रेंज के साथ, बिल्कुल ओरिजिनल, जो कि बेसिकली जो इन्वर्टिबल नहीं होता। फिर हमने क्या करा, हमने मॉडिफाई करा, हमने मॉडिफाई करा, हमने मॉडिफाई मतलब चेंज करा थोड़ा सा। क्या चेंज करा सर, ध्यान से सुनो। हमने y is equal to function वही है, y is equal to sin x, function वही है सर, फंक्शन वही है, बस इस बार हमने क्या करा, फंक्शन में ऑल रियल नंबर्स की जगह हमने क्या कर दिया, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, और आउटपुट इसका भी, भी वही रहेगा माइनस वन से वन। क्लियर है? डन है? बिल्कुल डन है सर, हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा। ठीक है सर, डन। तो सर जी जब इतना हो जाए, अब आपको समझ में आ गया कि हाँ यार बच्चा ये इन्वर्टिबल है। अब ये फंक्शन अपना क्या है, now this function, now this function is, now this is छोटा भाई ऑफ साइन एक्स, ओरिजिनल वाले साइन एक्स का छोटा भाई है ये। Now this function is, now this function is bijective. अब ये फंक्शन बाइजेक्टिव है, वन वन भी है, ऑन टू भी है, ठीक है, बाइजेक्टिव है। Therefore, therefore invert, inverse of this function exist, inverse of this function exist. ये इन्वर्टिबल है, बाइजेक्टिव है तो इन्वर्टिबल है, इन्वर्टिबल है मतलब इसका इन्वर्स होगा। Inverse of this function exist, इस फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, है ना। अगर मैं इसी के बलबूते पे कहूं कि यार साइन इनवर्स एक्स लिख दो तो आप काट दो, नहीं होगा, होगा ही नहीं इस कंडीशन में, तो साइन इनवर्स एक्स नहीं आएगा। लेकिन सर अब अगर इसके बेसिस पे मैं बोल दूं कि भैया इसका इनवर्स क्या होगा, इसका इनवर्स होगा साइन इनवर्स एक्स, ये अब आ जाएगा। अब तुम्हें आगे की कहानी सुनाता हूं सर, है ना, अब तुमको आगे की कहानी सुनाता हूं। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर, इतनी बात क्लियर हो गई है। अब आगे देखते हैं सर क्या खास है बात। सर आईटीएफ पे आना है हमको, तो inverse Trigonometric फंक्शन पे हम्म आना तो है यार, सुनते जाना समझ में आएगा। ठीक है सर, इसको जल्दी से हटाओ, साइड में पहुंचाओ इसको। ठीक है सर, ठीक है। अब हम साइन एक्स इसकी बात नहीं करेंगे, अब जितनी भी बातें होंगी साइन एक्स की इसकी बात होगी बस, ठीक है। अब हम साइन एक्स से साइन इनवर्स एक्स की बात करेंगे। साइन एक्स से अब अपन साइन इनवर्स एक्स पे आ रहे हैं। अपन पहले क्या करा, अपन ने पूरा भी आधा पौने घंटा जो बात करी, आधा घंटा तीस मिनट, हमने क्या बात करी उसमें, हमने सिर्फ एक बात करी कि सर साइन एक्स, इस वाले साइन एक्स से जो डोमेन और कोडोमेन, डोमेन और रेंज ये है, डोमेन ये है, रेंज ये है, इस कंडीशन वाले साइन एक्स से जिसको एक्चुअली ओरिजिनल साइन फंक्शन कहा जाता है, इससे हम साइन इनवर्स एक्स नहीं ला सकते सर, पॉसिबल नहीं है। तो अभी तक पूरा बैकग्राउंड आपको यह सिखाया गया है कि y is equal to sin x actually इस डोमेन पर इन्वर्टिबल नहीं है, इनवर्स नहीं दे सकता है, तो अपनी r से अपन इस पे आए। अब जब अपना अच्छा वाला एक साइन इनवर्स, एक साइन एक्स आ गया, मतलब ओरिजिनल वाले का छोटा भाई आ गया, तो अब इस साइन से जिसकी डोमेन ये है, रेंज ये है, इससे अपन अब साइन इनवर्स की बात करेंगे, क्योंकि ये हमें साइन इनवर्स दे सकता है, ये नहीं दे सकता था। ठीक है सर, चलो अब हम बात कर लेते हैं आगे की।
ओके, बहुत गौर से सुनना, ठीक है, बहुत गौर से सुनना। एक है अपने पास फंक्शन एफ एक्स जिसका नाम है साइन एक्स, ठीक है सर, डन, ध्यान देना बिल्कुल सर। और यहां जो फंक्शन है वो क्या है सर? फंक्शन कहां से कहां तक जा रहा है सर? फंक्शन ध्यान से सुनना, फंक्शन सारे रियल नंबर से जा रहा है? नहीं सर, फंक्शन जा रहा है पाई बाई टू से पाई, माइनस पाई बाई टू से pi by two, minus pi by two से पाई बाई टू, ये इनपुट्स हो सकते हैं। और आउटपुट क्या रहेगा अपना? आउटपुट वही माइनस वन से वन है ना, आउटपुट वही रहेगा सर, माइनस वन से वन, ठीक है। आउटपुट यानी कि अपना value minus one, range minus one से वन, ठीक है, डन सर। चलो ये है, ये है मॉडिफाइड साइन फंक्शन। देखो साइन के लिए बात कर रहा हूं, ऐसे कॉस टेन कॉट सबके लिए बात होती है, है ना, और उन सारे पर्टिकुलर फंक्शंस के लिए अपन अलग अलग वीडियोस में बात कर लेंगे। तो सर इसके लिए ये क्या है? ये है इनपुट बोले तो डोमेन। क्या है इनपुट बोले तो डोमेन, है ना, जिसको अपन ने लिख दिया ये एक्स है, ठीक है। ये क्या है? ये है रेंज यानी कि आउटपुट। ये क्या है? कोडोमेन मत लिख देना बेटा, रेंज है ये, कोडोमेन नहीं है, अब रेंज की बात हो रही है, ठीक है। यानी कि अपन लिखेंगे कि ये अपना एफ एक्स है, यानी कि अपन सीधा लिख सकते हैं साइन एक्स की वैल्यू आएगी वही है ये, ठीक है, डन सर, ये साइन एक्स है, ठीक है। अगर मैं तुमसे कहूं, देख मैंने तुझे पहले, बेटा पहले वाले चैप्टर में साफ साफ बताया था कि अगर कोई फंक्शन है, इन्वर्टेबल फंक्शन है, मतलब उसका इन्वर्स होता है, अगर होता है तो उस फंक्शन का इन्वर्स कैसा होगा? उस फंक्शन का, जैसे ये फंक्शन है इसका इन्वर्स है सर, इसका इन्वर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो इस फंक्शन का अगर मैं इन्वर्स बोलूं एफ इनवर्स एक्स, अगर मैं कहूं यार एफ इनवर्स एक्स क्या होगा, तो मैंने तुमको लिखना सिखाया है f inverse x is equal to sine inverse x, ठीक है। तो साइन इनवर्स एक्स इसका आ गया, क्लियर है? हाँ आ गया। चेंज हो जाती, बहुत बड़ी चेंज है, बहुत बड़ा चेंज है। क्या? अगर एक फंक्शन एफ एक्स है जो साइन एक्स जैसा दिख रहा है एफ एक्स, इसकी डोमेन और रेंज ऐसी है, तो इसके इनवर्स में जो डोमेन कोडोमेन इसकी आएगी ना, वो इसी की होगी, बस पलट जाएगी। जी हां, तो मैं एक बार रिवाइज करा देता हूं। एक फंक्शन एफ है, ठीक है, ये फंक्शन जा रहा है मेरे प्यारे बच्चे ए से बी की तरफ, है ना, इस फंक्शन की ये डोमेन है और ये रेंज है, ठीक है। अब इसी का मैंने एक इनवर्स निकाला एफ इनवर्स, जिसको मैं जी भी बोल सकता हूं, अगर मैं चाहूं तो जी लिख सकता हूं, ठीक है। ये अगर इसका इनवर्स है, ये इसका इनवर्स है, तो बेटा इसकी जो डोमेन होगी, इसकी जो इनपुट होगी ना, वो इसकी आउटपुट बन जाएगी, मतलब बी, मतलब फर्स्ट वाले ओरिजिनल इस फंक्शन की जो आउटपुट है वो इस इनवर्स की इनपुट बनेगी बेटा। जी हां, और बेटा इसकी जो इनपुट है वो इनवर्स वाले की आउटपुट बन जाएगी। बात समझ में आ गई?
पलट जाता है बेटा, फर्स्ट सेट दूसरा सेट, इनपुट और आउटपुट पलट जाता है इनवर्स में। अगर मैं इस फंक्शन का इनवर्स लिखूं तो फिर मुझे इस फंक्शन की, इस फंक्शन की जो डोमेन लिखनी है, ध्यान से सुनना, इस फंक्शन की जो डोमेन लिखनी है, फंक्शन एफ इनवर्स की बात कर रहा हूं मैं, एफ इनवर्स सर इसकी जो मैं डोमेन लिखूंगा ना, वो डोमेन, वो डोमेन, डोमेन मतलब इनपुट, इनपुट सर अरे लिख जा यार, क्या दिक्कत हो रही है, ये नहीं होगी, ये इसकी डोमेन बन जाएगी माइनस वन से वन, और कहां तक जाएगा, इसका आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट का मतलब इसकी रेंज, इसका आंसर क्या आ सकता है, इसकी वाई, इसका आउटपुट क्या आ सकता है, इसका आउटपुट इस फंक्शन का इनपुट होगा, यानी कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, मैं फिर बोल रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आ रही है बात? यस सर। अब तो मैं एक चीज और बताता हूं, ध्यान से सुनना। जो साइन एक्स फंक्शन है, जो साइन एक्स फंक्शन है, जो साइन एक्स फंक्शन है, इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें जो इनपुट होता है और जो आउटपुट होता है वो कैसा होता है सर? इनपुट जो होता है ना, साइन एक्स की बात कर रहा हूं मैं, I am talking about sine x function, ठीक है। तो जो साइन एक्स फंक्शन होता है, इसके अंदर जो इनपुट होता है वो एक एंगल होता है। क्या होता है सर? एक एंगल इनपुट, मतलब एक्स की वैल्यू जो होती है ना, ये बेटा यहां एंगल होता है, ध्यान रखना इनपुट, ठीक है। साइन एक्स में आप इनपुट जो करोगे ना, एक्स की एक्स के बदले जो चीज रखोगे ना वो एंगल होगा और आपको आंसर एक वैल्यू मिलेगी। वहीं अगर हम दूसरी तरफ बात करें साइन इनवर्स एक्स की, किसकी बात करें सर? साइन इनवर्स एक्स की, यानी कि साइन एक्स का इनवर्स फंक्शन। तो इसमें क्या होगा सर? इसमें खुराफात है, ध्यान से सुनो, इसमें खुराफात है, ये जो x की वैल्यू है ये क्या रख सकते हो, क्या इनपुट तुम इसके बदले डाल सकते हो। ध्यान देना बेटा, इधर गौर से देखो, यहां साइन एक्स में जो इनपुट था वो एंगल्स का था कि भैया यहां से लेकर यहां आप एंगल डाल सकते हो, और आंसर जो आउटपुट मिलता था वो वैल्यूज का मिलता था, है ना। इसी के बेसिस पे मैंने लिख दिया भैया साइन एक्स का इनपुट है एक एंगल, यानी डोमेन है एक एंगल, आउटपुट है एक वैल्यू, यानी कि रेंज है एक वैल्यू। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब बात कर लेते हैं साइन इनवर्स एक्स की। Sine inverse x sine x का ही इनवर्स है, मतलब यहां जो डोमेन था वो यहां रेंज बन गया, यहां जो रेंज था वो यहां डोमेन बन गया, मतलब जो इनपुट था वो यहां आउटपुट बन गया, जो यहां आउटपुट था वो यहां इनपुट बन गया। तो जब इनपुट यहां पर साइन इनवर्स एक्स का जो इनपुट है, जो डोमेन है दोस्त, ये डोमेन है बेटा, साइन इनवर्स एक्स का क्या है sir? Domain, this is the domain. और ये क्या है साइन इनवर्स एक्स का सर? ये रेंज है, ये आउटपुट है।
अब तुम खुद देख लो बेटा क्या है डोमेन। डोमेन तो वैल्यूज है, माइनस वन हो सकता है इनपुट, साइन इनवर्स एक्स की जगह तुम माइनस वन रख सकते हो, साइन इनवर्स एक्स की जगह तुम जीरो रख सकते हो, साइन इनवर्स एक्स की जगह तुम वन रख सकते हो। माइनस वन से वन और उनके बीच की कोई भी वैल्यू तुम इनपुट के तौर पे यहां रख सकते हो। तो यहां पर इनपुट क्या हो जाएगी बेटा, यहां पर इनपुट एक वैल्यू हो जाएगी और यहां पर साइन इनवर्स एक्स का जो आंसर आएगा, जो आउटपुट आएगा, जो आपका y आएगा, बेसिकली मैं कह रहा हूं रेंज, वो क्या होती है, आउटपुट क्या होता है इनवर्स फंक्शन का। इनवर्स फंक्शन का आउटपुट होता है सर एक एंगल। देखो इनपुट ये है, आउटपुट ये है, आउटपुट क्या है, ये ये एंगल है सर आउटपुट, है ना। आउटपुट क्या होता है, एक एंगल होता है। बात समझे क्या? <coughs> बात समझे क्या? ये इनवर्स है बेटा एक दूसरे के, ये एक दूसरे के we can say inverse है। मतलब इसका इनपुट एक एंगल है तो इसका आउटपुट एक एंगल होगा। फिर सर इसका आंसर, इसका आउटपुट वैल्यू आता है तो फिर इसके इनवर्स का इनपुट एक वैल्यू आएगा। बात क्लियर है? मुझे पूरी उम्मीद है कि अब क्लियर कट समझ में बात आ गई होगी। ठीक है, अगर आ गई हो तो बेटा लाइक जरूर कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी करने की जरूरत नहीं है। डन सर, डन सर। अब मैं तुमको भैया साइन की तो बात खत्म हो गई है ना, साइन की तो बात यहां खत्म हो गई। साइन के बारे में जो कुछ बताना था क्लियरली बता चुका हूं, फंक्शन का आपको ग्राफ भी बता दिया, ठीक है, और साथ ही साथ आपको ये सारी चीजें भी दे दी गई हैं। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आगे चलते हैं। ठीक है सर, ये भी समझा दिया कि कॉस इनवर्स, टेन इनवर्स कैसे लिखा जाता है। These all things are already discussed, ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर रखी हैं। इसको इरेज करते हैं सर, आगे चलते हैं। ठीक है, Inverse trigonometric functions are the inverse functions relating to the basic trigonometry functions. जो नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है ना, उन्हीं के इनवर्स जो फंक्शंस है, आईटीएफ जो है ना, वो नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के ही इनवर्स फंक्शंस हैं। कि सर अगर मैं कॉस, अगर मैं कॉस एक्स की बात करूं तो मैं इसका इनवर्स चाहता हूं, तो इसका इनवर्स हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स। ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। ठीक है, समझ में आ रही है बात? यस सर। अगर मैं tan x की बात करूं तो tan x का इनवर्स क्या होगा सर? tan inverse x होगा। ये इनवर्स फंक्शन है, ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। क्लियर है? कई बार क्या होता है कि बेटा ध्यान से सुनो, जिनके एंगल्स इनपुट होते हैं, जैसे ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है, देखो नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में मैंने क्या बताया, नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में इनपुट एंगल्स होते हैं। तो क्या होता है ना, जहां पर एंगल्स इनपुट होते हैं वहां थीटा लिख देते हैं कि सर ये थीटा होगा।
सर ये थीटा होगा, दिखाने के लिए कि कॉस थीटा, थीटा देखते ही साथ इंसान समझ जाता है एंगल है यार, यहां एंगल रखना पड़ेगा। और एक्स, एक्स देखते ही साथ समझ जाता है कि यार ये तो वेरिएबल है, इसका मतलब यहां पर कोई नंबर रखना पड़ेगा, है ना। तो सर समझ जाते हैं कि यहां क्या होगा, यहां पर एक एंगल रखा जाएगा और यहां क्या होगा, यहां पर एक वैल्यू रखी जाएगी, वन माइनस वन, है ना, जो भी चीज हो, टू, जो भी चीज हो, डिपेंड करती है उसके आउटपुट पे। डन है सर, बिल्कुल डन है। आगे बात कर लेते हैं, एक आध बात और कर लेते हैं, ठीक है। आईटीएफ की अपन ने ये सारी चीजें तो पढ़ी ली हैं, ये सब अपन कवर कर चुके हैं बेटा, सब कवर कर चुके हैं, एक एक चीज अपन ने ऑलरेडी पढ़ ली है ना, एक एक चीज हमने ऑलरेडी पढ़ रखी है, ठीक है सर, डन। एक चीज और देख लो कि अगर हमारे पास कोई एक फंक्शन है f x is equal to sine x, normal trigonometric function, ठीक है, तो सर हम इसको y लिख सकते हैं, जी हम इसको y लिख सकते हैं, y is equal to sine x। अगर हमें यहीं से एक इनवर्स फंक्शन बनाना है, यहीं से, तो हम क्या करेंगे, साइन को यहां से हटा के यहां लगा देंगे, साइन को यहां से हटा के, यहां से हटा के यहां लगा देंगे, x के पास से साइन हटाया यहां लगा दिया, बस इनवर्स हो जाएगा। तो ये भी अपना एक inverse trigonometric फंक्शन ऐसा भी बन सकता है। देखो ये लिखा हुआ है x is equal to sine inverse y, x is equal to sine inverse y। Clear है? क्लियर है? यस और नो? यस सर, बिल्कुल क्लियर है। कंफ्यूज नहीं होना, बेसिक सी चीजें, छोटा सा टॉपिक है, डिटेल में पढ़ाना पड़ रहा है इसीलिए थोड़ा सा समय लग रहा है, ठीक है सर, ओके। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के जो इनवर्स होते हैं उनके कई अलग अलग नाम होते हैं, याद कर लो, लर्न कर लो। सर एंटी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी बोला जाता है आईटीएफ को, inverse trigonometric फंक्शन को एंटी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी बोला जाता है, इनको आर्क फंक्शन भी बोला जाता है, आर्कस फंक्शन भी बोला जाता है, आर्क फंक्शंस और आर्कस फंक्शंस भी बोला जाता है, इनको साइक्लोमेट्रिक फंक्शंस भी बोला जाता है। जो इंपॉर्टेंट है याद करने के लिए वो याद रखना कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो नॉर्मल वाले होते हैं, अगर उनका इनवर्स बनाना है तो आपको नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के डोमेन में चेंजेस करने पड़ेंगे। जैसे साइन एक्स में अभी अपन ने चेंजेस करे ना, साइन एक्स में अपन ने साइन एक्स का देखो, साइन एक्स का नॉर्मल डोमेन क्या है, नॉर्मल साइन एक्स जो है ओरिजिनल साइन एक्स उसका डोमेन है ऑल रियल नंबर्स। तो हमने थोड़े से चेंजेस करे तब जाके ये y is equal to sine x invertible बन पाया, बाइजेक्टिव बन पाया, तब जाके हम साइन इनवर्स एक्स निकाल सकते हैं, आ सकता है, ठीक है, डन है सर। ऐसी बेटा कॉस के लिए कॉस इनवर्स एक्स अगर बनाना है, कॉस एक्स का कॉस इनवर्स एक्स, तो कॉस एक्स का जो भी डोमेन होगा उसमें चेंजेस करने पड़ेंगे। ये मैं आपको आगे डिटेल में और वीडियोस आएंगी उसमें डिटेल में बताऊंगा। क्लियर है? Yes sir. अभी अपन देख लेते हैं एक बढ़िया सी टेबल, एक बढ़िया सी टेबल देख लेते हैं जो ऑल्दो मुझे ठीक है, सुनते जाना मेरी बात, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, ठीक है सर, डन। देखो यहां लिखा मैंने साइन, ठीक है, ये साइन है, साइन मतलब साइन फंक्शन, इनवर्स नहीं है, नॉर्मल है। साइन कॉस यानी कोसाइन, टेन, कॉट, ठीक है sir, sine cos tan cot, ठीक है, सेक कोसेक, सेक और कोसेक, ठीक है, नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है बच्चा, ठीक है सर। यहां लिखते हैं बेटा अपन इनपुट यानी कि डोमेन, इनपुट यानी कि बच्चा डोमेन, ठीक है सर, आउटपुट यानी कि रेंज, आउटपुट यानी बेटा रेंज। इतनी बात क्लियर है? यस सर, बिल्कुल क्लियर है, सुनते जाना जी सर। ये normal original domain original range लिख रहा हूं मैं, ओरिजिनल, अभी ना मैंने मॉडिफाई करी है, मैं कुछ नहीं, मैं सिर्फ ओरिजिनल लिखना चाहता हूं। बात समझ में आ रही है? Yes sir, I am simply writing original, original चीजें। अभी भूल जाओ, अभी तो मैं आपको एक तरह से क्लास इलेवेंथ का पढ़ा रहा हूं, ठीक है, ठीक है सर, ये क्लास इलेवेंथ का पढ़ाना शुरू कर दिया मैंने। साइन जो भी है, sine S I N E sine, ठीक है, इसमें एक्स की वैल्यू क्या आ सकती है सर? डोमेन बताएगा, है ना। एक्स बोले तो इनपुट की वैल्यू क्या आ सकती है, इसमें इनपुट एंगल्स होते हैं। ये normal sine cos tan cot, ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है जिनमें इनपुट एंगल्स होते हैं। तो सर कोई सा भी एंगल हम डाल सकते हैं, कोई भी रियल नंबर, ठीक है। आउटपुट क्या आएगा रेंज? सर आउटपुट हमारे पास माइनस वन से वन ही आएगा। क्लियर है? हाँ सर। अब कॉस की बात है, कॉस नॉर्मल कॉस, बिल्कुल कॉस नॉर्मल कॉस, अगर मैं एक्स लगा दूं तो कॉस एक्स, इस एक्स में हम क्या क्या चीजें डाल सकते हैं सर, क्या क्या चीजें इनपुट कर सकते हैं सर? सिंपल है सर, इसमें भी बिल्कुल साइन की तरह होता है, ऑल रियल नंबर्स आप डाल सकते हो और इसका भी आउटपुट सर माइनस वन से वन ही रहेगा। इसका आउटपुट भी, इसका भी आंसर, इसका भी आउटपुट, इसका भी वैल्यू हमें माइनस वन से छोटा नहीं मिलेगा, वन से बड़ा नहीं मिलेगा। डन सर, क्लियर है? पक्की बात है? हाँ पक्की बात है। अब टेन और कॉट सुनो, समझना अच्छे से। देखो टेन का तुमको फॉर्मूला पता है, टेन का फॉर्मूला होता है sir sine upon cos, tan का होता है साइन अपॉन कॉस। डन है सर, बिल्कुल डन है। देखो अपन को पता है कि कोई भी फ्रैक्शन जो होता है ना, समथिंग अपॉन समथिंग, उसके नीचे वाली चीज को जीरो नहीं होना चाहिए, ये जीरो के इक्वल नहीं करना है अपन को, समझ में आ रही है? तो नीचे जो कॉस है ये is not equal to zero, अपन को बचाना है कि कॉस जीरो नहीं हो पाए। तुम टेन में गौर से सुन लो बेटा, गौर से सुन लो, मैं फिर बता दे रहा हूं, गौर से सुन लो। टेन एक्स में, चलो थीटा लिख देता हूं, ठीक है, थीटा लिख देता हूं। टेन थीटा में जो कि फॉर्मूला होता है sine theta upon cos theta, ठीक है। अब इनपुट का मतलब क्या हुआ सर? इनपुट का मतलब हुआ सर थीटा की वैल्यू आप क्या क्या डाल सकते हो, जो मैं यहां डालूंगा वही मुझे थीटा की वैल्यू यहां और यहां लिखनी पड़ेगी, है ना। डन सर। थीटा की वैल्यू बेटा टेन में आप कोई भी रियल नंबर डाल सकते हो, कोई भी रियल नंबर, सीरियसली कोई भी रियल नंबर डाल सकते हो, लेकिन एक कंडीशन है, सुनते जाना।
कोई भी रियल नंबर डाल सकते हो। सर <clears throat> बहुत दिमाग से सुनो, दिमाग से। 90 डिग्री डाल सकते हैं क्या? चलो देखते हैं। चलो मैंने कहा सर 90 डिग्री डाल सकते हैं क्या? 90 डिग्री डालो जरा, मतलब पाई बाई टू डालो, पाई बाई टू, ठीक है सर, पाई बाई टू डालते हैं। टेन इनपुट मतलब थीटा, थीटा में मैंने पाई बाई टू डाल दिया सर, ठीक है। तो यहां भी साइन पाई बाई टू, यहां भी डालना पड़ेगा सर अपन को साइन पाई बाई टू, है ना, और यहां भी डालना पड़ेगा sir sine pi by two, sorry cos pi by two, है ना, कॉस पाई बाई टू। अब सर कॉस पाई बाई टू तो जीरो होता है। हाँ यार मैंने अभी बताया तुमको, साइन पाई बाई टू चलो वन होता है, नीचे जीरो आया, बेटा ये तो नॉट डिफाइन हो गया। Any number divided by zero is not defined. हमें हमारे फंक्शन को नॉट डिफाइन होने से बचाना होता है, ये अपने दिमाग में अच्छे से सेट कर लो। हमें हमारे फंक्शन को बचाना होता है, काहे से सर? नॉट डिफाइन होने से। ये बात अच्छे से दिमाग में सेट कर लो बच्चा, ठीक है सर। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, इसका मतलब हुआ कॉस जीरो कहां कहां होता है, cos theta is equal to zero कहां कहां होता है, हमें वहां वहां बचाना है। सर थीटा, ध्यान से सुनिएगा, थीटा अगर पाई बाय टू हो यानी 90 हो, समझ रहे हो ना, पाई बाय टू हो, या बहुत गौर से सुनना, या पाई बाय टू का कोई भी मल्टीपल हो, कोई भी इंटीग्रल मल्टीपल हो, मतलब n pi plus pi by two, मतलब सर, मतलब सर बताता हूं सुनो, देखो होता यह है कि कॉस 90 की वैल्यू होती है जीरो, तो हमें यार जीरो, ये कॉस 90 हमें 90 नहीं रखना है, फिर हम 90 नहीं रख सकते, हम 90 नहीं रख सकते। अगर हमने कॉस 90 90 रख दिया तो जीरो आ जाएगा, काम बिगड़ जाएगा, 90 नहीं रख सकते, ठीक है सर। अब अगर आपको याद हो क्लास इलेवेंथ में, तो आपको अच्छे से याद होगा कि ये 90 है, ठीक है, ये 90 डिग्री है, ठीक है सर। तो कॉस की वैल्यू यहां पर 90 होती है, ठीक है बेटा, कॉस की वैल्यू पूरे वाई एक्सिस पर 90 होती है, पूरे वाई एक्सिस पर, मतलब 90 के बाद अगर आप एक पाई घूम गए, एक पाई, ये पूरा 180 डिग्री है, एक पाई घूम गए, मतलब ये क्या होगा, ये होगा बेटा अपना pi, pi plus 90 plus pi by two, ये क्या होगा 90 था, कॉस 90 पे जीरो आ गई कॉस की वैल्यू। अब आप यहां घूम के आ गए तो सर ये कितना और एक्स्ट्रा आपने कवर कर लिया 180 डिग्री, मतलब पाई जो 90 है, जो 90 है जिसको हम 90 को पाई बाई टू बोलते हैं, पाई बाई टू, उसमें आपने 90 और 180 और ऐड कर दिया, तो pi plus pi by two, तो ये हुआ ना बेटा, देखो pi plus pi by two. हाँ सर बेटा यहां पर भी कॉस जीरो होगा, cos pi plus पाई बाई टू भी कॉस जीरो होगा, यहां पर भी जीरो होगा। अब अगर मैं फिर से एक और पाई घूम गया, मतलब पाई और पाई तो टू पाई हो गया सर। हाँ, तो अब देखो ये टू पाई ऐड कर दूं तो सर यहां आके क्या होगा, यहां आके ये बन जाएगा पाई बाई टू, जो पाई बाई टू था फिर पाई प्लस पाई यानी टू पाई, तो टू पाई प्लस कर दो तो यहां पर भी कॉस जीरो होता है, यहां पर भी कॉस जीरो होता है, तो टू पाई आ गया, है ना। तो समझे ना कि एन पाई बाई टू जो 90 है उसका कोई भी, ध्यान से सुन लो, कोई भी इंटीग्रल मल्टीपल कि भैया पाई बाई टू, ठीक है, पाई बाई टू में plus pi, pi plus pi by two cos zero होगा, पाई बाई टू में टू पाई प्लस कर दो, two pi plus pi by two cos zero होगा, three pi plus pi by two cos zero होगा, four pi plus pi by two cos zero होगा। समझ गए? यस सर। तो हम समझ गए सर कि n, हमने वन टू थ्री की जगह n लिख दिया, n पाई बाई टू, जहां पर वो हम एक इंटीजर मान के चल रहे हैं। तो सर हम समझ गए कॉस पाई, कॉस जो पाई है, कॉस पाई मैं इसकी बात कर रहा हूं बेटा, कॉस थीटा जो है, थीटा की जगह हमें किस चीज को रोकना है आने से, जीरो नहीं आना चाहिए, तो हमें रोकना है पाई बाई टू और उसके एन इंटीग्रल्स, ये जहां पर एन जो होगा ये क्या होगा, ये एक इंटीजर होगा। तो सर आर सारे रियल नंबर ले लो, टेन में आप थीटा की जगह सब रख लो, बस यार नीचे जीरो बचाने के लिए हमें ये हटाना पड़ेगा, r minus n pi plus pi by two, ये है। समझे क्या, समझे क्या? यस सर। तो इसको ऐसे वाले ब्रैकेट में लिखो यार, ये वाले ब्रैकेट में ये, ठीक है, n pi plus pi by two, और जो एन है बेटा वो एक इंटीजर है। समझ गए क्या, समझ गए क्या? यस सर, पक्की बात है, बिल्कुल पक्की बात है सर। <clears throat> कोई समस्या? नो समस्या सर। ठीक है भाई, इतनी बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। अब अगर चाहो, अगर चाहो तो तुम एक काम कर सकते हो, क्या? अगर चाहो तो तुम एक काम कर सकते हो, तुम इतने पार्ट को और सुंदरता से लिख सकते हो, two n plus one bracket pi by two, इसको ऐसे भी लिख सकते हो इफ यू वांट, तो ये भी ज्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि अगर तुमने पाई बाई टू का मल्टीप्लाई टू एन से कर दिया अंदर, प्लस पाई बाई टू का वन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो टू से टू कैंसिल, ये क्या आ जाएगा वापस n pi plus pi by two, तो ये वही आ जाएगा जो अपना लिखा हुआ है। तो अगर चाहो तो ऐसे लिख दो, नहीं चाहो तो तुम ऐसे भी लिख सकते हो कि सर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, आर माइनस, नहीं तो कई लोग ncert से कॉपी करेंगे ना, ncert से चेक करेंगे कि सर तो आपने तो गलत बता दिया, गलत बता दिया आपने तो, है ना। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आर, सारे आर, बस इसमें से वो आर नहीं लेना है, वो एंगल्स नहीं लेना है जो इस एंगल, इस पैटर्न को पूरी तरह से फॉलो करें। कौन सी बात है सर? ये Two n plus one bracket pi by two, जहां एन एक इंटीजर है, याद रखना। डन सर, बिल्कुल डन। इसको इरेज कर दो, ठीक ठीक है भैया, इसको थोड़ा सा छोटा कर दो यार, काफी बड़ा हो गया ये, ठीक है ठीक है। अब इसका आउटपुट क्या मिलेगा, तो इसका आउटपुट याद कर लो, बहुत आसान है, ऑल रियल नंबर, सारे रियल नंबर इसके आउटपुट मिल सकते हैं। कॉट पे आते हैं सर, ठीक है, जल्दी जल्दी से करें क्योंकि आपको बस ये और बताना है। कॉट ध्यान देना, कॉट भी बिल्कुल इसी के जैसा है। कॉट, अब तुम कॉट का फॉर्मूला याद करो, ठीक है, मैं इसको इरेज कर रहा हूं बेटा पूरा, ठीक है सर। अब तुम कॉट का फॉर्मूला याद करो, थोड़ा सा ट्राई टू थिंक, थोड़ा सा रिकॉल करो सर। अगर कॉट का फॉर्मूला आप याद करोगे, कॉट थीटा, तो ये होता है sir cos upon sine, cos theta upon sine theta. Clear है? हाँ क्लियर है सर। अब सुनते जाना मेरी बात, ठीक है। सारी वैल्यूज रख दो तुम थीटा की जगह, कोई भी सारे रियल नंबर रख दो। जी सर, आप कॉट में सारे रियल नंबर रख दो बेटा, बबुआ सारे रियल नंबर रख दो, मतलब कॉट की इनपुट में सारे रियल नंबर रख दो, बस कुछ को तो छोड़ना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा कुछ चीजों को। किसको किसको हटाना पड़ेगा सर? ध्यान से सुन लो बेटा, किसको हटाना पड़ेगा, गौर से सुनना मेरी बात। जी सर, यार नीचे जीरो नहीं आना चाहिए, नीचे जीरो नहीं आना चाहिए। कॉट थर्टी रख दो, थर्टी रख सकते हैं, थर्टी रख दो, साइन थर्टी कॉस थर्टी आराम से आ जाएगा। फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव रख दो, सिक्सटी सिक्सटी रख दो। साइन थीटा नीचे ये जीरो नहीं होना चाहिए क्योंकि something upon zero not define हो जाएगा। अब अगर इसको जीरो होने से बचाना है तो सोचो साइन किस एंगल पे जीरो होता है, साइन किस एंगल पे जीरो होता है सर? साइन अगर मैं थीटा यहां जीरो ले लूं, अगर मैं यहां थीटा जीरो ले लूं और जीरो ले भी लूं तो साइन थीटा क्या आएगा, साइन जीरो क्या आएगा, साइन जीरो तो जीरो आएगा। अगर मैंने कॉट जीरो ले लिया, ये जीरो, मैंने कहा कि भाई एक काम करो इनपुट तुम जीरो ले लो, जीरो डिग्री, बस तुमने जीरो डिग्री लिया, ये पूरा का पूरा नॉट डिफाइन हो जाएगा। जो हमें बचाना है, नॉट डिफाइन नहीं होने देना है, तो सर हम जीरो नहीं ले सकते, बस जीरो, साइन जीरो पे ही जीरो होता है क्या? बस नो सर, साइन जीरो पे भी जीरो होता है। अब अपन क्वाड्रेंट पे आ जाएंगे सर जी, ध्यान से सुनिएगा, यहां पर ये जीरो है, ठीक है, ये जीरो है, साइन जीरो पे भी जीरो पे भी जीरो होता है और साइन 180 पे भी जीरो होता है। यहां पर भी सर ये 180 पाई जो है ना, ये भी यहां पर भी साइन जीरो होता। फिर से घूम के जाओगे तो यहां पर फिर से साइन जीरो होता है, फिर से घूम के जाओगे तो साइन जीरो होता है, फिर से घूम के जाओगे तो साइन जीरो होता है। मतलब साइन जीरो पे भी जीरो, साइन अगर साइन जीरो लिखूं तो भी जीरो, ठीक है, साइन जीरो के बाद अगर एक पाई मतलब 180 डिग्री कवर करके जाए तो साइन 180 कितना होगा, साइन पाई सर ये भी जीरो। अच्छा 180 हो गया, पाई हो गया सर, एक और pi, pi plus pi two pi, अगर मैं साइन टू पाई की बात करूं बेटा ये भी जीरो।
ये भी जीरो। और मैं एक और बार इधर चले जाऊं, समझ रहे हो, एक और बार, मतलब यहीं से शुरू करा था, एक पाई, दो पाई, तीन पाई, तो सर तीन पाई पे आओगे तब भी जीरो, साइन थ्री पाई पे भी साइन जीरो होता। कुल मिला के साइन जो है ना एन पाई, एन का मतलब है वन टू थ्री, एन पाई पे सर जीरो होता है। हमें यहां थीटा की जगह एन पाई नहीं रखना है, यहां हमको एन पाई, एन का मतलब है one two three, minus one, minus two, minus three, यहां एन की जगह कोई भी इंटीजर आ सकता है, एन पाई होने से बचाना है। अगर हमने कॉट थीटा की जगह फाइव पाई लिख दिया, अगर हमने फाइव पाई लिख दिया तो ये हो जाएगा कॉस फाइव पाई अपॉन बेटा साइन फाइव पाई, साइन फाइव पाई तो जीरो होता है। एक्स एक्सिस पे साइन, ध्यान रखना एक्स एक्सिस पे साइन, क्लियरली पढ़ा रहा हूं, एक्स एक्सिस पे साइन जीरो होता है, चाहे ये जीरो हो, जीरो से एक पाई हो तो भी साइन इधर अगर इस पे आ जाए तो भैया बताओ साइन पाई क्या होगा, जीरो, साइन टू पाई क्या होगा, देखो एक पाई और एक पाई टू पाई तो sine zero, sine three pi zero, sine four pi zero, तुम चाहे जितना घूमते जाओ, देखो यहां आ गए जीरो, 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 साइन इस पूरी एक्सिस पे जीरो रहेगा, एक बात ध्यान रखना, ठीक है, डन सर। तो हम समझ गए कि सर सारे अलाउड है रियल नंबर्स, मतलब एंगल में कॉट थीटा में आप सारे वैल्यूज रख दो, थीटा की जगह कुछ भी रख दो, बस सर एन पाई मत रखना, सर बस एन पाई मत रखना प्लीज, है ना, एन पाई मत रखना, आपको पता है एन एक इंटीजर है। अच्छा इसका आउटपुट भी सारे रियल नंबर्स हो सकते हैं। और जल्दी से देख लेते हैं थोड़ा सा, सेक क्या होता, सेक बिल्कुल टेन के जैसा होता, क्यों? टेन बचाता है किस चीज को, साइन अपॉन कॉस, टेन होता है साइन अपॉन कॉस, ध्यान से सुनना, टेन होता है अपना साइन अपॉन कॉस। अच्छा ये क्या होता सेक, सेक वन अपॉन कॉस होता। तो खेल तो पूरा नीचे वाले को जीरो होने से बचाने का है ना, ये तो ये भी फोकस कॉस पे ही करेगा बिल्कुल। जो भी डोमेन इसकी है बेटा, बिल्कुल सेक की भी डोमेन बिल्कुल वही होती है। मतलब सर सेक की डोमेन क्या होगी, all real numbers except, except n pi plus pi by two, n pi plus pi by two, या फिर अपन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं are all real numbers except, except क्या बेटा, except two n plus one bracket pi by two, ठीक है sir, two n plus one bracket pi by two. अच्छा यहां भी ब्रैकेट तो लगाए नहीं यार, ये ब्रैकेट लगाना जरूरी है। डन है सर, बिल्कुल डन है। अच्छा इसके आउटपुट क्या होते हैं, इसके आउटपुट थोड़े अच्छे से याद रखना बेटा। इसके जो आउटपुट्स होते हैं, जो आपको आउटपुट मिल सकता है, जो वैल्यूज मिल सकती हैं, ऑल रियल नंबर्स मिल सकती हैं, ध्यान देना ऑल रियल नंबर्स मिल सकती हैं except, except, except sir minus one से वन। इसका मतलब क्या होता है बताता हूं, नंबर लाइन पे समझा देता हूं, ठीक है, क्योंकि कई बच्चों को ये रटवा तो दिया जाता पर समझाया नहीं जाता कि ये होता क्या है। इसका मतलब सुनो, ये नंबर लाइन है, ठीक है सर। नंबर लाइन पे ये लिया अपन ने माइनस वन और ये लिया बेटा अपन ने वन, ठीक है। ये गई अपनी इंफिनिटी और ये गई बेटा अपनी माइनस इनफाइनाइट, ठीक है। जो सेक और कोसेक दोनों के लिए है बेटा, ये दोनों के लिए, सेक और कोसेक दोनों के लिए। सेक और कोसेक का जो आउटपुट होता है वो आर माइनस रियल नंबर होते हैं, सारे रियल नंबर बस एक्सेप्ट दिस थिंग। सुनो सर, सेक थीटा का जो आंसर आ, आ सकता है, जो आंसर आ सकता है, ये आंसर, इसकी बात कर रहा हूं, ये ध्यान देना, ये बहुत अच्छे से ध्यान देना, माइनस वन, माइनस वन से लेकर वन के बीच वाला नहीं आएगा, बीच वाला नहीं आएगा, बीच वाला, मैंने क्या बोला, बीच वाला नहीं आएगा, ठीक है सर। क्या माइनस वन आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है, माइनस वन बिल्कुल आ सकता है, डार्क कर दो। वन आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, डार्क कर दो। माइनस वन से पीछे के सारे नेगेटिव नंबर्स आंसर आ सकते हैं, इसके आगे के सारे पॉजिटिव नंबर आंसर आ सकते हैं। बेटा ये वाला नहीं आ सकता, ये वाला नहीं आएगा बस। माइनस, माइनस का मतलब है हटा दो, ये हटा दो, ये हटा दो का क्या मतलब है, माइनस वन से वन के बीच ये हॉलो सर्कल का, ये हटा दो, ये हटा दो, ये आंसर नहीं आ सकता। तो क्या आ सकता है, ये आ सकता। तो इसका मतलब बेटा, इसका मतलब इस वाली चीज को जो आउटपुट आ सकता है, सेक का जो रेंज होता है दिस टू दिस, ये जो होता है ना, इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, माइनस इंफिनिटी से माइनस वन, ठीक है, माइनस इंफिनिटी से माइनस वन क्लोज ब्रैकेट, क्योंकि माइनस वन आ सकता है आंसर, यूनियन वन से इनफाइनाइट ब्रैकेट। तो ये भी अपनी रेंज हो सकती है। ये क्या हो सकती है सर, ये भी रेंज हो सकती है, काहे की, सेक और कोसेक की। तो इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस इंफिनिटी से minus one include union one को इंक्लूड करना है इनफाइनाइट तक। क्लियर है जी हाँ, समझ गए ना। मतलब माइनस वन आउटपुट हो सकता है और उसके पीछे के सारे आउटपुट हो सकते हैं, नेगेटिव सारे आउटपुट हो सकते हैं। तो हमने लिख दिया माइनस वन से पीछे के माइनस इंफिनिटी तक माइनस वन हो सकता है, इसलिए क्लोज ब्रैकेट लिया। इसको ओपन ब्रैकेट लेते हैं, इंफिनिटी और माइनस इंफिनिटी हमेशा ओपन ब्रैकेट में रहती है। इधर वन ले सकते हैं और वन से सारे आगे के ले सकते हैं, तो वन को इंक्लूड कर लो और आगे के ले लो, खत्म। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है सर, डन है, बिल्कुल डन है सर। इसको हटाओ जल्दी से, डन। सर कोसेक क्या होता है, कोसेक का और बता दो, चलो कोसेक और देख लेते हैं, ठीक है, डन सर। देखो कोसेक, जैसे जो सेक है ना वो टेन की तरह काम करता है, कोसेक कॉट की तरह काम करता है। क्यों? क्योंकि कॉट जो होता है वो होता है, ध्यान से सुनना, इसको हटा देता हूं मैं जरा। जो कॉट होता है वो होता है cos upon sine, cos theta upon sine theta, तो अपॉन में साइन आता है, ये कॉट साइन थीटा नीचे जीरो होने से रोकता है। कोसेक भी बेटा बिल्कुल यही काम करता है, वन अपॉन साइन थीटा होता है ना, ये भी नीचे साइन थीटा को जीरो होने से रोकेगा। जब ये भी साइन थीटा को जीरो होने से रोक रहा है, ये भी साइन थीटा को नीचे जीरो होने से रोक रहा है, तो दोनों के इनपुट बिल्कुल सेम होते हैं। कॉट का ये इनपुट है तो कोसेक का भी यही इनपुट होता है सर, ठीक है। Let me just write all real numbers minus बेटा एन पाई, माइनस एन पाई, समझ गए? All real numbers minus n pi. और बेटा इसका भी जो आउटपुट होता है वो सेक की तरह होता है, बिल्कुल कोसेक का जो आउटपुट होता है बिल्कुल सेक की तरह होता है। All real numbers except minus one से वन, ठीक है, इसको बिल्कुल ऐसे ही लिख देना। अब ये क्यों पढ़ाया, ये क्यों पढ़ाया सर? ये इसलिए पढ़ाया ताकि अब मैं साइड में तुमको चेंज टॉपिक बता पाऊं, चेंज्ड, समझ रहे हो, चेंज्ड वाली चीज बता पाऊं। इसको छोटा कर दूं पहले, है ना। अभी ये नॉर्मल की नॉर्मल टेबल पढ़ाई आपको, बिल्कुल नॉर्मल वाली, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको चेंज, क्योंकि ये नॉर्मली जितने भी original sine cos tan cot ये सेक ये सब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं, ये इन्वर्टिबल नहीं है, इनकी डोमेन में चेंजेस करने पड़ेंगे। अब सुनो, अब सुनो, साइन की डोमेन में चेंज करते हैं। अब अपन चेंज कर रहे हैं, ठीक है सर, ऑल रियल नंबर्स नहीं है। अगर आपको ये साइन कॉस टेन कॉट ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इन्वर्टिबल बनाना है तो इनके डोमेन में चेंजेस करने पड़ेंगे। रेंज में कोई चेंज नहीं आएगा, रेंज बिल्कुल वैसे ही लिख दूंगा मैं, रेंज में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। तो साइन की जो ऑल रियल नंबर्स की चीज थी बेटा, देखो ना पीछे, देखो यहां पर लिखी हुई है, साइन की जो ऑल रियल नंबर्स की चेंजेस थी, ऑल रियल नंबर्स था, साइन ऑल रियल नंबर से माइनस वन बाय वन है, ऑल रियल नंबर से माइनस वन टू वन आ सकता है। यहां हमने ऑल रियल नंबर से क्या कर दिया, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, हमने डोमेन को रिस्ट्रिक्ट कर दिया, ठीक है। सेम यहां पर होंगे। तो सर साइन की डोमेन क्या हो जाएगी, साइन की डोमेन हो जाएगी बेटा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। आउटपुट वही रहेगा सर, माइनस वन से वन, आउटपुट वही रहेगा, रेंज वही रहेगी, यही रहेगी रेंज। कॉस की बात कर लेते हैं सर, कॉस में क्या है सर, कॉस में इसकी बेटा जीरो से पाई कैसे होगा सर, ये क्लियरली आपको ग्राफ के साथ बताया जाएगा नेक्स्ट वीडियोस में, ठीक है। जीरो से पाई, जीरो से पाई, और इसका आउटपुट भी सर माइनस वन से वन ही रहेगा। देखो चेंज कर दिया ना, चेंज कर दिया ना इनपुट। देखो इसका इनपुट था नॉर्मली, ये ओरिजिनल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं जो इन्वर्टिबल नहीं होते, लेकिन इसका जो रेंज, इसका जो डोमेन है ना ऑल रियल नंबर, उसको चेंज करके मैंने ये बना दिया सर, ये समझ रहे हो ना? यस सर बिल्कुल समझ रहे हैं। अरे यार ये क्या हो गया, पूरा इरेज हो गया ये तो, ठीक है एक सेकेंड, ठीक है, साइन और कॉस हो गया। टेन की बात कर लेते हैं सर। सर जी टेन की बात कर ले, टेन में क्या है, देखो टेन का इनपुट क्या है, टेन का इनपुट ये था sir, all real numbers except two n plus one pi by two, यानी n pi plus pi by two छोड़ के। यहां सर चेंज है, यहां टेन का जो, मैं एक ट्रिक बता रहा हूं आपको, टेन का जो चेंज्ड डोमेन है बिल्कुल साइन की तरह है, बस साइन के ये सॉलिड ब्रैकेट्स हैं बेटा। टेन के लिए बिल्कुल यही लिख दो, माइनस पाई बाई टू लिख दो, कॉमा पाई बाई टू, बस यहां सॉलिड ब्रैकेट है, यहां पर आप ओपन ब्रैकेट लिख देना, समझ गए बेटा। कॉट की जब बात करेंगे तो कॉट के लिए जो इनपुट आएगा वो बिल्कुल कॉस के जैसा है, बिल्कुल कॉस के जैसा है, बस यहां पर क्लोज ब्रैकेट है, आप यहां ओपन ब्रैकेट लिख देना, जीरो से पाई। अच्छा आउटपुट चेंज नहीं होगा वहां पर भी, ये देखो सेम है, ये देखो सेम है, ये रियल नंबर बेटा बिल्कुल real number, all real numbers रहेगा, ठीक है सर, डन। ये ये भी ऑल रियल नंबर्स रहेगा, ये हो गए। अब आते हैं सेक और कोसेक की बारी, ठीक है, सेक की बारी आती है और लास्ट में कोसेक। अब सेक का ये है सर, सेक का इनपुट ये है, सुनते जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक का नॉर्मल इनपुट ये है, नॉर्मल, लेकिन यहां पर गौर से सुनिए बेटा, गौर से सुनिएगा, सेक का यहां जो चेंज होके डोमेन आएगा वो आएगा बेटा जीरो से पाई, बिल्कुल कॉस की तरह, बिल्कुल कॉस की तरह। बस सुन लो मेरी बात यार, बस माइनस कर देना pi by two, pi by two नहीं लेगा यार ये, बस minus pi by two, minus pi by two. Cosec का इनपुट क्या होगा, यानी कोसेक का डोमेन क्या हो सकता है, कोसेक का डोमेन बिल्कुल साइन के जैसा होगा, बिल्कुल साइन के जैसा बेटा, minus pi by two comma pi by two close, बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही, बस यार ये माइनस जीरो नहीं लेगा, जीरो हटा दो, समझ गए। अच्छा इनके आउटपुट्स क्या रहेंगे, इनकी रेंजेस, इनकी रेंजेस नॉर्मल बिल्कुल इसी के जैसे रहेगी, यानी सेक की जो रेंज होगी वो होगी all real number minus minus one से one, minus one and one not included, ठीक है, all real numbers minus minus one comma one, minus one and one not included. अब ये इस पे आ गए, ये बेटा ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये ओरिजिनल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं जिनकी ओरिजिनल डोमेन्स लिखी हुई है, ये मॉडिफाइड ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं क्योंकि यहां पर इन्वर्टेबल नहीं है, ये इनवर्स नहीं आ सकता इनका, पर जैसे हमने डोमेन्स चेंज कर दी इनके इनवर्स भी आ सकते हैं। समझ में आ गई बात? यस सर बिल्कुल आ गई समझ में बात, क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है सर, डन, बिल्कुल डन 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 सर। आगे चलते हैं, ठीक है, डन सर, बिल्कुल आगे चलते हैं। अब सर जी यहां ये कंप्लीट हो गया, इसको आप एक बार देख लो, समझ लो, फिर अपन खत्म करते हैं। देखो बेटा बस अब लास्ट के पांच मिनट और लास्ट के दो तीन चीज और देख लो तो वो तुमको बता देता हूं। देखना ये जैसे ब्लैंक आई, अब अपन ने क्या क्या देख लिया, अपन ने नॉर्मल डोमेन और रेंज देख ली ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की, ठीक है।
फिर उसके बाद हमने मॉडिफाई कर ली। मॉडिफाई क्यों करी आपको पता है ना, मॉडिफाई क्यों करी अपन ने? मॉडिफाई इसलिए करी क्योंकि नॉर्मल जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं उनकी नॉर्मल जो डोमेन्स होती हैं उन पर वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस इन्वर्टिबल नहीं होते, उन पर वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस वन वन नहीं होते, है ना। तो उनको वन वन बनाने के लिए ऑन टू तो होते हैं, वन वन बनाने के लिए, क्योंकि जब तक function one one on to दोनों नहीं होगा वो इन्वर्टेबल नहीं होगा। इन्वर्टेबल नहीं होगा मतलब उसका इनवर्स नहीं आएगा। भैया साइन एक्स का साइन इनवर्स एक्स पढ़ना है ना हमें, तो आईटीएफ inverse trigonometric फंक्शन को लाने के लिए, भाई इस चैप्टर की एग्जिस्टेंस को लाने के लिए हमें नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो होते हैं उनकी नॉर्मल नेचुरल डोमेन में मॉडिफिकेशन करना पड़ा, जो अभी अपन ने देखा। तो सर वो टेबल भी देख ली, मॉडिफाइड टेबल भी देख ली। अब सर हम बनाते हैं आईटीएफ। ध्यान से सुनना, ठीक है। पहले मैं तुमको एक बार और बता देता हूं। देखो भाई ये हो गया अपना साइन, ठीक है, ये हो गई अपनी, यहां लिखता हूं मैं डोमेन, ठीक है जी सर। एक बार और देख लो, और अगर नहीं देखना हो तो आगे फॉरवर्ड कर दो, थोड़ा सा स्किप कर दो। ये हो गई सर अपनी रेंज, डन सर, बिल्कुल डन, ठीक है। तो भैया साइन के लिए क्या क्या नॉर्मली इनपुट दे सकते हैं? नॉर्मली सर हम इनपुट दे सकते हैं सारे रियल नंबर्स। आउटपुट सर उसका वही माइनस वन से वन ही आ सकता है। रट लो बेटा, रट लो इसको, तो लर्न कर लो बिल्कुल अच्छे से, ठीक है sir. Then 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 हमारे पास आता है कोसाइन यानी कॉस फंक्शन। सर इसमें क्या है, इसके भी इनपुट सारे रियल नंबर्स हैं और सर आउटपुट इसका भी माइनस वन से वन आता है। ये नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन बना रहा हूं, ये नॉर्मल डोमेन के साथ, नॉर्मल नेचुरल डोमेन है ये, इसमें कुछ भी खुराफात नहीं करी है मैंने अभी। फिर आती है बात सर टेन की। तो टेन का क्या है भैया, टेन क्या करता है सर? टेन कुछ नहीं करता है, सारे रियल नंबर अप्लाई कर दो, सारे रियल नंबर अलाउ कर देगा ये इनपुट में, डोमेन में सारे रियल नंबर ये अलाउ कर देगा। बस माइनस करना पड़ता है सर, बस हटाने पड़ते हैं उन एंगल्स को, उन एंगल्स को हटा दो सर जिन पर कॉस जीरो हो जाता, और कॉस जीरो होता है बेटा two n plus one bracket pi by two. समझ रहे हो ना, याद है ना मैंने अभी बताया था प्रीवियस स्लाइड पे, pi by two plus n pi, ये एक ऐसा एंगल होते हैं ये बेटा, एन की जगह वन लिख दो, टू लिख दो, माइनस वन लिख दो, माइनस टू लिख दो, जीरो लिख दो, एन एक इंटीजर है, जो लिखना है लिख दो। जो भी ये एंगल आएगा कॉस इस एंगल पे जीरो होगा, हंड्रेड परसेंट जीरो होगा, कॉस इस एंगल पे जीरो होगा। और टेन हमको, हम बता चुके हैं बेटा आपको, टेन होता है साइन अपॉन कॉस, और नीचे जीरो होने से हमें बचाना है, तो नीचे जीरो होने से बचाना है मतलब हमें ऐसे एंगल्स नहीं चाहिए जो नीचे कॉस को जीरो बना दे, तो हमें ये एंगल्स नहीं चाहिए, नहीं चाहिए मतलब माइनस कर दो। यही है बेटा two n plus one upon pi by two, यही है, ठीक है। यहां से जब अपन पाई बाय टू कॉमन लेंगे तो ये टू एन प्लस वन ही आ जाएगा, ठीक है, डन सर। अच्छा, इसका आउटपुट क्या आएगा सर? आउटपुट इसका सारे रियल नंबर्स आ सकते हैं, ऑल रियल नंबर्स, ठीक है सर, डन है, पक्की बात है, बिल्कुल पक्की बात है सर, पक्की 101% पक्की, ठीक है सर। देन कम्स कॉट यानी कोटेन, तो कोटेन क्या करता है? कोटेन सर बात उल्टी है, ये ये क्या करता है, टेन टेन कॉस को जीरो होने से बचाता, कॉट साइन को जीरो होने से बचाएगा, क्योंकि कॉट का फॉर्मूला जाएगा बेटा कॉस बाय साइन। तो कॉट क्या करेगा, नीचे इसके साइन है, अपॉन में साइन है, साइन को जीरो होने से बचाएगा। साइन जीरो होता है बेटा एन पाई पे, मतलब वन पाई, मतलब इस पे 90 रख दो, 90 रख दो, साइन 90 कह रहा हूं सॉरी, साइन जीरो। अब देखते जाना जीरो कहां होता है, साइन जीरो कहां तक होता है, sine dash is equal to zero. तुम साइन के आगे जीरो डिग्री रख दो तो जीरो हो जाएगा, तुम साइन के आगे जीरो छोड़ो 180 रख दो तो जीरो हो जाएगा, तुम 180 का डबल 2 इंटू वन एट्टी मतलब बेटा 2 पाई रख दो, 2 इंटू वन एट्टी का मतलब है 360 डिग्री, तब भी साइन जीरो हो जाएगा, ठीक है। 360 के बाद बेटा तुम 540 रख दो, ये 3 पाई है, 540 डिग्री 3 पाई होता है, ठीक है, 3 पाई, ये तब भी जीरो होगा। 4 पाई रख दो, साइन 4 पाई यानी साइन 720, ये भी जीरो होगा। तो मतलब साइन एन पाई पे जीरो होता है, एन का मतलब हो गया बेटा कोई भी इंटीजर, माइनस का प्लस का जीरो जो रखना है। तो सर जी ये क्या होगा कॉट? सर कॉट होगा, ध्यान से सुनिएगा, all real numbers except n pi, except n pi, ठीक है, except n pi, done sir. इसका आउटपुट यानी इसका रेंज, इसका रेंज भी सर ऑल रियल नंबर्स होता है। बात क्लियर है ना? यस सर, बात 110% क्लियर है, क्लियर, डन सर। कॉट हो गया भैया, अब बचा सेक और कोसेक, तो सर सेक लिख लेते हैं, ठीक है, और कोसेक भी लिख ही लेते हैं, ठीक है, डन। सेक का क्या है भाई? सेक देखो, सेक होता है वन अपॉन कॉस, सेक बिल्कुल टेन की तरह काम करता है, क्योंकि टेन का भी टारगेट होता है कॉस को जीरो होने से बचाना, सेक का भी टारगेट यही है बेटा, सेक का भी यही टारगेट है। सेक और टेन जो डोमेन लिए होते हैं बिल्कुल सेम टू सेम लिए होते हैं, तो सेक की डोमेन ये हो जाएगी बेटा r minus two n plus one bracket pi by two, ठीक है। सेक का जो आउटपुट होता है वो थोड़ा याद रखना, ये होता है all real number except minus one से वन, ठीक है, माइनस वन से वन वाले बीच वाले हटा दो, माइनस वन और वन इंक्लूडेड है, मैं बताऊंगा कैसे इंक्लूडेड है, बताऊंगा। कॉसेक, कॉसेक <clears throat> बिल्कुल देखो, कॉसेक होता वन अपॉन साइन, कॉट होता कॉस अपॉन साइन, कॉट के लिए भी अपॉन में साइन है, कोसेक के लिए भी अपॉन में साइन है, तो कॉट जैसे बिहेव करता है अपने डोमेन में, कोसेक भी बिल्कुल वैसे ही बिहेव करता है अपने डोमेन में। तो सर कोसेक क्या होगा? All real numbers except n pi, बिल्कुल इसी के जैसा, कॉट के जैसा, ठीक है। इसका सर आउटपुट बिल्कुल कोसेक के जैसा आउटपुट होता है इसका, all real numbers except minus one comma one, ठीक है, ये हो गई नॉर्मल टेबल जो मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। ठीक है, अभी एक काम करते हैं सर, अभी इसका मॉडिफिकेशन देख लेते हैं, क्योंकि ये अपने वो नहीं है, इन्वर्टिबल्स नहीं है। ठीक है, ये इन्वर्टिबल फंक्शंस नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सर ये नेचुरल डोमेन है, ये इन्वर्टिबल फंक्शंस नहीं है। इनके इनवर्स यानी साइन एक्स का साइन इनवर्स एक्स नहीं आ सकता। अगर इनको इन्वर्टिबल बनाना है, मैं अभी बता चुका हूं बेटा, वो इरेज हो गया मुझसे गलती से, नहीं तो मैं उसी पे बता देता, दोबारा नहीं बनाता। अगर मुझे इनके इन्वर्टिबल्स चाहिए, मॉडिफिकेशन करना जरूरी है सर। ठीक है, मॉडिफाई करते हैं डोमेन और रेंज। रेंज में कोई मॉडिफाई नहीं होगा, सिर्फ डोमेन में मॉडिफिकेशन होता है। ठीक है, डन सर। रेंज में कोई मॉडिफिकेशन नहीं होगा, मॉडिफिकेशन जो कुछ भी होगा बेटा वो पूरा पूरा डोमेन में होगा। चलो साइन की बात कर लेते हैं। कुछ नहीं है सर, साइन यहां आर है ना, ये आर हट जाएगा। ऑल रियल नंबर्स इसमें आप इनपुट के तौर पे नहीं दे सकते हो। आपको ये चेंज करके क्या करना पड़ेगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, अभी सिखा चुका हूं। ठीक है सर, तो ये हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, डन। ठीक है, और आउटपुट रेंज बिल्कुल यही रहेगा सर, रेंज बिल्कुल यही रहेगा, माइनस वन से वन, कोई चेंजेस नहीं सर, डन। आगे बात कर लेते हैं बेटा कॉस की। कॉस में क्या होता है सर? कॉस नॉर्मली जो नेचुरल डोमेन होती है कॉस की, वो होती है रियल नंबर्स, सारे रियल नंबर्स। पर यार रोकना पड़ेगा, सारे रियल नंबर्स रोकने पड़ेंगे, हम अलाउ नहीं कर सकते सारे रियल नंबर्स, हमें लिमिटेड सेगमेंट देना पड़ेगा, लिमिटेड डोमेन रखनी पड़ेगी। तो ये रियल नंबर, सारे रियल नंबर्स छोड़ो, ये चेंज होके क्या बन जाएगा सर? ये चेंज होके बन जाता है, ध्यान से सुनना, जीरो से पाई। क्या बन जाता है? जीरो से पाई। अभी और बताऊंगा मैं तुमको कि जीरो से पाई क्यों सेलेक्ट हुआ, पाई बाई टू से pi by two minus pi by two से पाई बाई टू क्यों सेलेक्ट हुआ, और भी चीजें सेलेक्ट हो सकती थी पर यही क्यों सेलेक्ट हुए, ये सब बताऊंगा मैं आगे वीडियोस में। ठीक है सर, इसका आउटपुट क्या होगा? इसका आउटपुट भी बेटा बिल्कुल साइन के आउटपुट जैसा रहेगा, आउटपुट तो चेंज होंगे ही नहीं किसी के, माइनस वन से वन। तुम बस ये समझ लो रेंज यहां जो है बिल्कुल रेंज यहां भी वही रहेगी। ये मॉडिफाई कर रहा हूं मैं साइन और ये भी साइन, ये ओरिजिनल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये थोड़े से छोटे भाई मान लो, ये साइन जो है ना ये इस ओरिजिनल साइन का, नेचुरल साइन का भाई है, छोटा भाई है, बस ये समझ लो तुम। डन सर, कॉस हो गया भैया। टेन की बात कर लेते हैं। टेन में क्या है सर, सुनते जाना। देखो टेन यहां क्या है, ये सारे रियल नंबर्स अलाउड है, बस ऐसे एंगल्स छोड़ दो, सारे रियल नंबर वाले एंगल्स अलाउड है, बस ऐसे एंगल्स छोड़ दो जो कॉस को जीरो करते हो, और कॉस को ये जीरो करता है, तो इसको छोड़ दिया, इसको माइनस कर दिया, ये नहीं चाहिए हमें। यहां ऐसा था सर, सही बात है। यहां क्या होगा, यहां मेरे प्यारे बच्चे गौर से सुन लो, ये बिल्कुल साइन के जैसा हो जाएगा, बिल्कुल साइन के जैसा। लिख दो sir minus pi by two से पाई बाई टू, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। बस बेटा ये इंक्लूडेड है, ये इंक्लूड नहीं होंगे, ये ओपन ब्रैकेट में होगा, ओपन इंटरवल में होगा, ठीक है। ये इंक्लूडेड वाले ब्रैकेट में, ये एक्सक्लूजन वाले ब्रैकेट में है, मतलब सारे एंगल्स आप दे सकते हो माइनस नाइन से, सॉरी माइनस नाइनटी डिग्री से नाइनटी डिग्री के बीच वाले। माइनस पाई बाई टू का मतलब है माइनस नाइनटी डिग्री, है ना, पाई बाई टू का मतलब है नाइनटी डिग्री, तो माइनस नाइनटी और नाइनटी के बीच वाले एंगल्स आप दे सकते हो इनपुट। आउटपुट सर सेम रहेगा, ऑल रियल नंबर्स, ठीक है, डन सर। कॉट की बात कर लेते हैं, चलो भाई कॉट में क्या है सर? टेन बिल्कुल साइन के जैसा था, कॉट बिल्कुल कॉस के जैसा है, है ना। टेन बिल्कुल साइन के जैसा लिया गया, कॉट बिल्कुल कॉस के जैसा लिया जाएगा, बिल्कुल डिट्टो, बस फर्क वही रहेगा जो साइन और कॉस में है। क्या फर्क है सर? बेटा साइन देखो, टेन में हमने साइन वाली लिख दी ओपन ब्रैकेट से, कॉट में कॉस वाली लिख दो ओपन ब्रैकेट से, बस जीरो से पाई, बस ओपन ब्रैकेट में रहेगा। क्लियर है? हाँ सर। ऑल रियल नंबर्स, यहां ऑल रियल नंबर्स इसके रेंज होंगे, क्योंकि देखो कॉट का रेंज क्या है, ऑल रियल नंबर्स, यहां भी रेंज सब सेम रहेंगी बेटा, रेंज सब सेम रहेगी। अब बात करते हैं सेक की, चलो सेक देख लेते हैं सर, ठीक है, समझा मैं आपको ऑलरेडी चुका ही हूं। और कोसेक की, डन, बिल्कुल डन सर। क्या था सेक, क्या था सेक? बिल्कुल टेन की तरह काम कर रहा था, बिल्कुल टेन की तरह काम कर रहा था। यहां सेक टेन की तरह काम नहीं करेगा, नहीं तो तुम सोचो सेक को मैं टेन की तरह लिख दूं, नहीं, सुनो <clears throat> सुनते जाना। यहां पर जो टेन है ना, जो सेक है ना, वो सेक कॉस की तरह काम करेगा, लेकिन एक चीज चेंज हो जाएगी छोटी सी। क्या? यहां सेक बिल्कुल इसके जैसा काम करेगा, जीरो से पाई, बिल्कुल इवन आप ये ब्रैकेट भी सेम लगाओगे, बिल्कुल sec will work as cos, बिल्कुल इसी के जैसा ये डोमेन लिया रहेगा। बस एक चीज याद रखना, ये माइनस पाई बाई टू मतलब पाई बाई टू नहीं लेगा, ये 90 डिग्री नहीं लेगा, बस ये ध्यान रखना यहां, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और रेंज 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 यही रहेगी, आर माइनस रियल नंबर में से माइनस कर दो भैया, माइनस वन बाय वन, ठीक है, डन सर। कोसेक का क्या हाल है? सेक कॉस के जैसा गया, कोसेक साइन के जैसा जाएगा। समझो बात को, यहां कोसेक बिल्कुल साइन के जैसा जाएगा, तो सर कोसेक में बिल्कुल साइन के जैसा अगर अपन बना लें तो क्या बन जाएगा? बिल्कुल यही minus pi by two. Trick बता रहा हूं तुम्हें याद करने की, minus pi by two comma pi by two. Sir बिल्कुल इसी के जैसा। सर सेक को आपने कहा कॉस के जैसा जाएगा, आपने लिख दिया, लेकिन कुछ माइनस करा, कुछ हटाया। यहां पर भी ऐसे ही है क्या? कोसेक आपने साइन के जैसा लिख दिया, क्या कुछ हटाओगे? हाँ हटाऊंगा। यहां बेटा बस माइनस जीरो कर देना। और इसकी भी रेंज, जैसे कोसेक की रेंज यहां ये है, यहां भी कोसेक की रेंज यही रहेगी, all real numbers except minus one से वन। ये अगर इसकी इसका मीनिंग समझ में नहीं आ रहा, इन दोनों का मीनिंग, इन दोनों का मीनिंग तो मैं समझा देता हूं क्या होता है इन दोनों का मीनिंग। सुनो दोस्त, इन दोनों का मीनिंग समझा देता हूं, ठीक है। ऑल्दो मैं समझा चुका हूं, मुझे उम्मीद है कि तुम्हें दोबारा समझाऊंगा तो समझ में आ जाएगा। देखो ये क्या होता है, ऑल रियल नंबर्स माइनस कर दो इसमें से माइनस वन एंड वन, इसको कहा जाता है, ध्यान से सुनना, माइनस इंफिनिटी से माइनस वन इंक्लूडेड, यूनियन वन से इंफिनिटी, इसका ये मीनिंग होता। अभी ये भी समझ में नहीं आया तो और समझ लो, और समझा देता हूं, सुनो। पूरी एक नंबर लाइन बनाते हैं सर, ठीक है, बना ली नंबर लाइन, ओके सर। इस नंबर लाइन में अपन को बस दो चीजें लिखनी है, माइनस वन और वन, ठीक है, माइनस वन और वन लिख लेते हैं सर। ये हो गया अपना माइनस का वन और ये हो गया सर अपना वन, ठीक है, ये हो गया इनफाइनाइट, ये हो गया माइनस का इनफाइनाइट, ठीक है, डन है sir, yes sir. All real numbers, सारे रियल नंबर्स, ठीक है सर, सारे रियल नंबर्स ले लिए, डन। एक्सेप्ट, माइनस का मतलब होता है एक्सेप्ट, ठीक है, माइनस वन बाय वन, इनको छोड़ दो, इनको छोड़ दो। अगर मैं ऑल रियल नंबर्स की बात करूं तो मैं ऐसी लाइन बनाऊंगा, रेड से नहीं दूसरे कलर से बनाते हैं सर, इसके ऊपर ऐसी लाइन बना दूंगा, ठीक है, मेरी बात सुन लो बेटा, ऐसी लाइन बना दूंगा मैं, ठीक है, ऑल रियल नंबर्स, ठीक है सर, ये सारे रियल नंबर्स हो गए। एक्सेप्ट, माइनस का मतलब है हटाओ, नहीं चाहिए, कौन सी चीज नहीं चाहिए, ये चीज नहीं चाहिए सर, ये चीज नहीं चाहिए। What is the meaning of this? इसका मतलब है बेटा माइनस वन से वन के बीच वाले हटा दो, माइनस वन से वन के बीच वाले हटा दो। अगर मैं माइनस वन से वन के बीच वाले हटा दूं, सपोज माइनस वन से वन के बीच वाले मैंने हटा दिए, ठीक है सर, हटा दिए, बीच वाले नहीं लिए, मैंने हटा दिया, ठीक है। तो सर एक बात बताओ, कंफ्यूजन ये है कि माइनस वन लिया जाएगा कि नहीं, वन लिया जाएगा कि नहीं, लिया जाएगा, मैं बताता हूं। माइनस अपन ने क्या करा, अपन ने क्या हटाया, अपन ने हटाया बेटा इन दोनों ब्रैकेट को कैसे पढ़ते हैं, इन दोनों ब्रैकेट को पढ़ते हैं इन दोनों नंबर्स के बीच वाले रियल नंबर्स, समझ रहे हो ना। हमने हटाया, माइनस का मतलब है हटा दिया, किसको हटाया, किसको रिमूव किया, माइनस वन से वन के बीच वाले नंबर्स को। माइनस वन और वन को रिमूव नहीं किया, वो तो हमें चाहिए हैं, माइनस वन और वन हमें चाहिए हैं। हमने किसको रिमूव किया, माइनस वन से वन के बीच वालों को, बीच वालों को मतलब इनको रिमूव किया दोस्त, इनको रिमूव किया। तो हमें माइनस वन चाहिए, हाँ यहां पर डार्क सर्किल कर दो। हमें वन चाहिए, हाँ हमें वन चाहिए, डार्क सर्किल कर दो। हमें बीच वाले नहीं चाहिए थे, बीच वाले में मैंने ब्लैक कर दिया, लो भैया बीच वाला छोड़ दिया। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं बेटा माइनस इंफिनिटी से माइनस वन, माइनस इंफिनिटी से सर माइनस वन, ये हमें चाहिए। माइनस इंफिनिटी पे हमेशा ओपन ब्रैकेट लगता है, माइनस वन में चाहिए इंक्लूड है तो ऐसा ब्रैकेट लगेगा। फिर हम लिखेंगे वन से इंफिनिटी, वन से इंफिनिटी, इंफिनिटी पे ओपन ब्रैकेट, ये क्लोज ब्रैकेट, ठीक है। और हमें दोनों चाहिए सर, हमें ये वाला भी चाहिए, ये वाला भी चाहिए, तो बीच में यूनियन लगा दो। तो ये चीज बेटा आपको ये बन के मिल जाएगी। डन है, क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, हटाओ इसको, आगे चलते हैं। अभी ये हो गई normal trigonometric table natural domain के साथ, जो एक्चुअली वन वन नहीं होती है, ये वन वन ऑन टू दोनों होना जरूरी है ना इनवर्स के लिए। ये वाली टेबल जो है नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल है, नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है जिसमें डोमेन और रेंज लिखे गए हैं। अगर इन डोमेन के भरोसे हम रहे तो ये जो sine cos tan cot sec cosec है ये कभी आपको इनवर्स नहीं दे पाएंगे। इस वाली कंडीशन से साइन का साइन इनवर्स आना नामुमकिन है, क्योंकि इस कंडीशन से साइन एक बाइजेक्टिव फंक्शन नहीं है, साइन एक वन वन फंक्शन नहीं है। बाइजेक्टिव का मतलब है वन वन भी और ऑन टू भी, one one on to both, पर वन वन नहीं होगा। तो वन वन बनाने के लिए, इन सबको वन वन बनाने के लिए इनके डोमेन रिस्ट्रिक्ट कर दिए, मॉडिफाई कर दिए कुछ इस प्रकार। अब ये टेबल हमारे काम की नहीं रही, ये ओरिजिनल नेचुरल डोमेन वाली ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की टेबल है। अब ये टेबल हमारी खराब हो गई क्योंकि हमें अब इस टेबल से मतलब नहीं है, क्योंकि ये हमें इनवर्स फंक्शंस नहीं दे सकता था, लेकिन ये टेबल हमें इनवर्स फंक्शंस दे सकती है। तो सर अब अपन इस टेबल से इनवर्स फंक्शन के क्या बनाएंगे बेटा, डोमेन एंड रेंज, ठीक है, इनवर्स फंक्शन के। तो अभी मैं इसको कर रहा हूं इरेज। पहले तुम एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इन दोनों टेबल्स के कंपैरिजन का, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल जल्दी से हटाते हैं। <clears throat> ये गया, ठीक है सर, ये चला गया। अब क्या करें, अब सुनो, अब इनवर्स बनाते हैं, साइन नहीं, अब अपन लिखेंगे साइन इनवर्स। क्या लिखेंगे दोस्त, साइन इनवर्स। कॉस नहीं, कॉस इनवर्स। टेन नहीं, टेन इनवर्स। इनवर्स क्यों लिख रहे हो सर आप? क्योंकि अब इस टेबल की मदद से, मॉडिफाइड टेबल, मॉडिफाइड डोमेन की मदद से, इस टाइप की ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की टेबल की मदद से हम इन सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को अब वन वन ऑन टू दोनों कह सकते हैं। ये है वन वन ऑन टू, और अगर ये वन वन ऑन टू है तो, तो ये हमें inverse trigonometric फंक्शन दे सकते हैं, ठीक है सर। साइन कॉस टेन लिख लिया, कॉट इनवर्स भी हो गया, सेक का भी इनवर्स हो गया और कोसेक का भी इनवर्स हो गया। डन सर, ठीक है। अब यहां लिखते हैं अपन डोमेन और यहां लिखते हैं बेटा अपन रेंज। अब सुनते जाना, यहां गड़बड़ हो जाएगी नहीं तो तुमसे, ठीक है सर, डन। अब तुमसे थोड़ा सा और रिवीजन, अभी आगे बढ़ने से पहले कुछ और देखो। मेरे पास एक फंक्शन है बच्चों, ठीक है, मेरे पास एक फंक्शन है और मैंने कहा एफ, फंक्शन एफ है बेटा, ये जा रहा है डी वाले सेट से आर की तरफ, मतलब ये हो गया डोमेन, ये हो गया रेंज, है ना, ए और बी मान लेते हैं। चलो ये जा रहा है एक ए से बी की तरफ, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, इधर अपन लिख देते हैं, ये हो गया अपना domain, this will be domain, ठीक है, और दिस विल बी रेंज, ये अपना रेंज हो जाएगा।
ठीक है, डन सर, क्लियर है? हाँ सर। अब मैंने कहा मेरे पास एक और फंक्शन है जो इसी का इनवर्स है, इसका इनवर्स है, एफ नहीं एफ इनवर्स है। ठीक है, इनवर्स सुनते ही साथ तुम्हारे कान में खुराफात होनी चाहिए, खुरखुरी होनी चाहिए। क्या कि सर अगर इसका इनवर्स है ये एफ इनवर्स, तो फिर इसका जो आउटपुट है ना, इसका जो रेंज है ना, वो इसके लिए डोमेन बन जाएगा। तो इसका डोमेन क्या होगा, बी, और इसका रेंज, इसका आउटपुट होगा इसका इनपुट यानी ए। कुल मिला के इसका डोमेन और रेंज यहां पलट जाते हैं, इसका डोमेन इनवर्स का रेंज बन जाएगा, इसका रेंज इनवर्स का डोमेन बन जाएगा। इतनी बात समझ में आई? Yes sir. तो अगर इस फंक्शन साइन का ये वाला फंक्शन इनवर्स है, साइन का साइन इनवर्स है, तो बेटा अगर साइन के लिए ये डोमेन है, ये रेंज है, तो फिर साइन इनवर्स के लिए क्या होगा? साइन इनवर्स के लिए ये, ये जो रेंज है ना साइन की, ये साइन इनवर्स का डोमेन बन जाएगा, ये डोमेन बन जाएगा। ऐसी कॉस का जो ये, ये डोमेन है ना और रेंज जो है, ये कॉस इनवर्स में आके उल्टे हो जाएंगे। समझ रहे हो ना बात को, समझ रहे हो ना? ये जो समझाया मैंने कि सर <clears throat> डोमेन और रेंज इनवर्स फंक्शन के जब देखे जाते हैं तो ओरिजिनल फंक्शन के पलट जाते हैं। ओरिजिनल का जो रेंज होगा वो इनवर्स का डोमेन हो जाएगा, ओरिजिनल का जो डोमेन होगा वो इनवर्स का रेंज हो जाएगा। बात क्लियर है? यस सर क्लियर है। ठीक है, इसको थोड़ा सा अपन साइड में कर देते हैं। हम्म, तो सर कहना क्या चाहते हो? कहना हम ये चाहते हैं बेटा मेरे प्यारे दोस्त, साइन इनवर्स का जो इनपुट होगा, का जो डोमेन होगा, वो एंगल्स नहीं होंगे। यहां पर इनपुट्स एंगल्स थे, आउटपुट्स वैल्यूज थी, यहां उल्टा हो जाएगा। साइन इनवर्स के लिए इनपुट क्या होंगी? वैल्यूज, यानी ये जो आउटपुट है इसके लिए वो यहां इनपुट बन जाएगा, यहां डोमेन बन जाएगा। तो इसका डोमेन क्या हुआ सर? माइनस वन से वन। इसका रेंज क्या हुआ? ये रेंज बन जाएगा माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। अभी समझ में आ गई होगी। अगर तुम्हें ये टेबल याद हो गई तो तुम्हें ये टेबल भी याद हो गई, ये समझ लो बस। ठीक है, डन सर। कॉस का डोमेन था ये और रेंज था ये, उल्टा हो जाएगा सर। कॉस इनवर्स का, कॉस इनवर्स का डोमेन यानी इनपुट हो जाएगा माइनस वन से वन, कॉस इनवर्स का रेंज हो जाएगा बेटा जीरो से पाई। क्लियर है? हाँ सर। टेन की बात कर लेते हैं। टेन, टेन का डोमेन ये है और रेंज ये है, उल्टा हो जाएगा सर टेन इनवर्स में। टेन इनवर्स में जो डोमेन होगा वो ऑल रियल नंबर्स हो जाएगा। देखो यहां आउटपुट रियल नंबर्स था, यहां पर इनपुट रियल नंबर हो गया। यहां इनपुट ये था, यहां आउटपुट ये हो जाएगा माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच वाले, है ना, बीच वाले हैं ये। डन सर। कॉट का, कॉट का डोमेन है बेटा ऑल रियल नंबर्स। आउटपुट क्या होगा सर? आउटपुट होगा जीरो से पाई। कॉस इन, कॉट इनवर्स की बात कर रहा हूं। सेक इनवर्स में क्या होगा सर? सिंपल है, सेक का देख लो, सेक का जो मॉडिफाइड था अपोजिट कर दो। सेक इनवर्स का जो इनपुट होगा, इनपुट मतलब डोमेन होगा सर, ये होगा all real numbers except minus one से वन के बीच वाले। कोसेक का भी यही होगा, all real numbers except minus one से वन के बीच वाले। बात समझ में आ गई। सेक इनवर्स का आउटपुट क्या होगा? सोचो ना, सेक का इनपुट क्या था? सेक का input was same as, was same as cos. Sec का input was same as cos, बिल्कुल सेम, बस पाई बाई टू माइनस कर दिया था। तो सेक का सेक इनवर्स का वो रेंज बन जाएगा। यहां सेक का ये इनपुट था, डोमेन था, अब यहां सेक इनवर्स में ये इनपुट सेक इनवर्स का आउटपुट बन जाएगा। मतलब बेटा, मतलब बेटा जीरो से पाई, जीरो से pi minus pi by two, ठीक है। यहां भी सर ऐसे ही रहेगा बिल्कुल, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, बस एक्सेप्ट जीरो, एक्सेप्ट जीरो। लो भैया, अब ये वाली टेबल है जो है जिसके ऊपर हमें बात करनी है, जल्दी से कॉपी कर लो सो that अपन इस सेशन को करें खत्म। ठीक है भाई, डन सर। अगर आपको ये टेबल याद हो गई दोस्त तो आपको मजा आ जाएगा। डन है, बिल्कुल डन है सर। चलो, मुझे उम्मीद है कि ये टेबल आपको बिल्कुल परफेक्टली याद हो जाएगी, और हो जाए तो ये अच्छी बात है बेटा, नहीं होगी तो फिर बहुत दिक्कत में पड़ जाओगे तुम, है ना। तो ये सब तो अपन ने पढ़ ही लिया है। I hope आपको सारा का सारा चीजें समझ में आ गई होंगी। थोड़ी सी लेंदी वीडियो जरूर रही, लेकिन यार आईटीएफ समझना बहुत जरूरी था, ठीक है। आईटीएफ का रेंज और डोमेन आता कैसे है, नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पढ़ा पहले अपन ने कि नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के डोमेन्स और रेंजेस क्या होती हैं, फिर उस वाले चीज को चेंज करा थोड़ा सा। क्यों करा? क्योंकि वो अपन को इनवर्स फंक्शंस दे ही नहीं सकते, है ना। वो बाइजेक्टिव थे ही नहीं, वो वन वन नहीं थे इसलिए बाइजेक्टिव नहीं थे, बाइजेक्टिव नहीं थे इसलिए इनवर्स नहीं दे सकते थे, इसलिए उनके डोमेन्स में थोड़ी खुराफात करी और उन original sine cos tan cot sec cosec वाले जितने भी फंक्शंस थे उनके छोटे भाइयों को लेकर आए। साइन का साइन ही रहा, पर वहां जो रेंज, वहां जो डोमेन थी उसको थोड़ा सा चेंज कर दिया। कॉस का कॉस ही रहा, पर वहां जो ओरिजिनल वाला कॉस था उसके डोमेन में थोड़ा चेंज करा। तो चेंज करके अपन क्या करा, अपन ने थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करा डोमेन्स में, और फिर आ गई अपने पास sine cos tan cot sec cosec की ऐसी डोमेन वाली और रेंज वाली टेबल जिसको हम कह सकते हैं कि हाँ भैया अब ये सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस बाइजेक्टिव हैं। बाइजेक्टिव का मतलब है वन वन ऑन टू है, मतलब इनवर्स दे सकते हैं। फिर उस टेबल को हमने पलट के लिख दिया, है ना, उस टेबल को हमने पलट के लिख दिया भाई, देख सकते हो आप।
ये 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 टेबल थी वो, ये वाली टेबल, बस इसको पलट के लिख दिया, ये वाली चीज यहां लिख दी और ये वाली चीज यहां लिख दी, तो वो टेबल कुछ अपन को ऐसी दिखी और सब इनवर्स हो गए सब। बस ये है मेन चीज बेटा, प्लीज रिमेंबर ये मेन चीज है, ठीक है, डन सर। तो भाई इसी के साथ एंड करते हैं सेशन को। I hope आपको अच्छा लगा होगा। सेशन को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, सो that वो भी अच्छे से पढ़ाई कर सकें। इन क्रिटिकल टॉपिक्स को बड़ी आसानी से समझने के लिए Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर रेगुलरली आइए, बढ़िया पढ़ाई कीजिए और अपने सिलेबस को कंप्लीट कीजिए। इसी के साथ सेशन को खत्म करता हूं। जाने से पहले Magnet Brains के बारे में कुछ बहुत अच्छी बातें जो आप सभी को जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारे पास रेगुलरली न्यू बच्चे आते रहते हैं पढ़ने, तो उनको भी पता होना चाहिए कि Magnet Brains आप सभी को प्रोवाइड कराता है K twelve that is kindergarten से लेकर पूरी क्लास ट्वेल्व तक के सारे सब्जेक्ट, सारी क्लासेस के सारे बच्चों को पूरे पूरे सिलेबस के पूरे पूरे कोर्स के कंप्लीशन कराए जाते हैं, कंप्लीट कराया जाता है, पढ़ाया जाता है डिटेल में, बहुत ज्यादा डिटेल्ड वीडियोस आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं and that too free of cost. सारे वीडियोस में जो भी आपको पढ़ाया जाता है वो होता है हाई क्वालिटी टॉप, बिल्कुल टॉप क्लास कंटेंट, तो जो आपको बहुत अच्छे से मदद करेगा आपके एग्जाम में फोड़ने के लिए, ठीक है। इसी के साथ हिंदी मीडियम वाले बच्चे हमारे Magnet Brains Hindi medium channel पर बढ़िया तरीके से साइंस, maths जो पढ़ना है पढ़ सकते हो। बस आप क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के बच्चे होने चाहिए और आप UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या दिल्ली बोर्ड, इन पांच बोर्ड से किसी ना किसी बोर्ड से कनेक्टेड होने चाहिए, तब जाके आप बढ़िया वाली पढ़ाई कर सकते हो Magnet Brains के हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर। तो देरी किस बात की है, हिंदी मीडियम वाले बच्चों वहां जाके अपना पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकते हो, पूरा सिलेबस पढ़ सकते हो और सारे वीडियोस वहां पर भी वैसे ही अरेंज मिलेंगे आपको प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में जैसे इंग्लिश मीडियम वाले चैनल पर मिलते हैं, है ना। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं वो भी सुन लो, कान खोल कर सुन लो भाई। आप हमारी वेबसाइट पर आ सकते हो या एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर सकते हो। वेबसाइट है बेटा www.magnetbrains.com, application Google Play Store से मिली जाएगी। ग्रैब ई नोट्स दिख रहा है ना, बस इस पे क्लिक कर देना दोस्त और अपनी क्लास सेलेक्ट करना। अरे भाई फ्लोरेसेंट कलर नहीं, ग्रैब ई नोट्स पे क्लिक करके क्लास सिक्स से लेकर class twelve CBSE board English medium वाले बच्चों के लिए ही है, तो भैया अपनी क्लास चूज कर लेना। सब्जेक्ट, जो भी सब्जेक्ट आपको नोट्स चाहिए है, जिस सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए वो सेलेक्ट कर लेना। पीडीएफ फॉर्मेट में आपको ई बुक्स और ई नोटबुक्स प्रोवाइड कर दी जाएंगी, डाउनलोड कर लेना और बढ़िया तरीके से भाई साहब पढ़ाई करना। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then happy learning, take care, bye.